जिस प्रकार से अगर हम देखें कि गीता में कैसे तत्व का निरूपण हो रहा है और मॉडर्न साइंस में कैसे किया जा रहा है, अगर हम चर्चा करनी शुरू करें इस डायरेक्शन में, तो अभी आप देखेंगे तो गीता में जो बताया गया है, सातवें अध्याय में थोड़ी चर्चा हो रही है कि हमारी दुनिया कैसे बनी हुई है, पूरा रियलिटी। तो कृष्ण बोल रहे हैं चौथे चौथे श्लोक में, भूमिरापो नलो वायु खं मनो बुद्धिरेव च अहंकार इति यं मे भिन्ना प्रकृतिरष्टधा। ये जितनी भी प्रकृति है, मैटर जिसको बोलते हैं आज के समय में, एग्जैक्ट तो उसको सिनोनिम नहीं बोल सकते, वो इन पदार्थों से बनी हुई है। भूमि, आपो, अनलो, वायु, खम, ये पंच महाभूत जिसको हम बोलते हैं। नमस्कार आप सबको, आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मुझे इनवाइट किया इस टॉपिक पर आ, कुछ विचार व्यक्त करने के लिए। और मैं पूरा प्रयास रखूँगा कि जो टॉपिक है और जो आपने अपॉर्चुनिटी दी है उसको पूरा जस्टिस मिले। और शुरुआत करने से पहले मैं छोटा सा मंगलाचरण बोलना चाहूँगा। ओम अज्ञानतिमिरन्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। तो जिस प्रकार से हमारे शास्त्रों में व्याख्या की जाती है, तो प्रमुख रूप प्राय रूप से ज़्यादातर शास्त्रों में, विशेष रूप से पुराणों में, जब भी किसी विषय की व्याख्या की जाती है तो उसके बारे में श्रुतिफल ज़रूर बता दिया जाता है, जिससे जो श्रोता हैं वो उनमें रुचि बनी रहे। तो उसी प्रकार से मैं चाह रहा था कि आज की हमारी कथा, जो भी हमारा डिस्कशन रहेगा, उसका अगर श्रुतिफल हम बोलें तो अक्सर हमारे जो जनरेशन है, स्पेशली अगर आ, मेरे एज ग्रुप के लोगों के बारे में अगर मैं बताऊं, तो अगर हम गीता में विश्वास भी रखते हैं, हमारे शास्त्रों में विश्वास रखते हैं, अपने हेरिटेज में, अपने कल्चर में, जिसका जो आपके ऑर्गेनाइजेशन है वो भी इतना भरसक प्रयास कर रही हैं उसको रिवाइव करने के लिए, उसको स्थापित करने के लिए, पर कहीं पे भी ये चर्चा शुरू की जाए, स्पेशली किसी एजुकेटेड क्लास में, तो सबसे पहला जो आ, विरोध आता है वो यही आता है क्या कि क्या है आधुनिक उसके फाउंडेशंस, क्या है उसका धरातल, आधुनिक धरातल की विज्ञान से जब आप चर्चा करेंगे उसकी क्या है प्रूफ, सबसे बहुत प्रचलित शब्द होता है प्रूफ, क्या है आपके पास, क्या है साइंटिफिक प्रूफ, क्या है एविडेंस इसके पीछे कि महाभारत असली थी, गीता असली थी, रामायण हुई थी, क्या है प्रूफ सोल का, क्या है प्रूफ। तो आज का श्रुतिफल यही रहेगा कि अगर आप इस डिस्कशन को अच्छे से समझ पाएँ तो बहुत अच्छे रूप से हम इस चर्चा को आगे बढ़ा सकते हैं किसी भी नए व्यक्ति से, या फिर आ, जो भी व्यक्ति इससे परिचित नहीं है हमारे दर्शन से। क्यों हम शास्त्रों पर ज़्यादा डिपेंडेंट रहते थे, रादर कंपेयर करें उसको हम अनुभव पर, अनुभव को बोलें या फिर रैशनल प्रोसीजर्स को बोलें, जो वैज्ञानिक विधि है, साइंटिफिक मेथड जिसको बोला जाए, उस पर हम इतना डिपेंडेंट क्यों नहीं रहते थे, हम प्राय रूप से शास्त्रों पर क्यों निर्भर रहते थे, हम ये चर्चा करेंगे। दूसरी हम चर्चा करेंगे कि सबसे पहली बात जो आती है शास्त्रों का नाम ही सुनते ही शास्त्र, तो आत्मा परमात्मा, तो ये शब्द तो आएंगे ही आएंगे मन में। तो दूसरी चीज़ हम चर्चा करेंगे कि आत्मा का क्या साइंटिफिक प्रूफ है, जो भगवत गीता में बातें की जा रही हैं, क्या सिर्फ वो दिल को दिलासा देने के लिए, शांति के लिए, सुख के लिए इस दुनिया में बोली गई हैं। कुछ लोग बोलते हैं कि मैन क्रिएटेड गॉड, कि भगवान को मनुष्य ने ही बनाया है जिससे सब लोग शांति से रहें, हम्बल रहें, विनम्र रहें, उस प्रकार से भगवान को आदमी ने बना दिया है सोच के, अपने कल्पना से। लेकिन क्या आत्मा परमात्मा सब हमारी कल्पना के आ, के प्रोडक्ट हैं, या फिर हमने, हमारे पास कुछ और भी प्रूफ हैं इसको स्थापित करने के लिए? तो ये हम चर्चा करेंगे और आप सबको बहुत खुशी होगी जानकर कि जो हमारे गीता का सिद्धांत है उसका इतनी सॉलिड साइंटिफिक बैकिंग है, उसकी फाउंडेशंस है। तो शुरुआत करने के लिए सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि क्या हमारे जो आ, पुराने आचार्य थे, जो गुरु थे, जो स्कॉलर्स थे, वैदिक स्कॉलर्स, क्या वो इतने अनभिज्ञ थे कि उन्होंने रैशनैलिटी, मतलब हर चीज़ लॉजिक्स के बेसिस पर आगे चर्चा की जाए, आगे बढ़ाई जाए, एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए जाएं तभी कोई चीज़ एक्सेप्ट की जाए। क्या वो इतने अनभिज्ञ थे कि कभी भी उन्होंने उस चीज़ को, उस चीज़ पर बल नहीं डाला? ऐसा क्यों था? आज के समय में कई लोग ऐसा प्रश्न पूछ सकते हैं, क्योंकि हालांकि हम सवाल सबसे ज़्यादा तो हमारे शास्त्रों को ही करते हैं, मॉडर्न साइंस में हम उतने सवाल तो नहीं उठाते, कोई भी पूछता नहीं है कि जो डार्विन थ्योरी है, स्पेशली अगर डार्विन थ्योरी कोई ले ली जाए तो उसके क्या क्या एविडेंसेस क्या क्या हैं उसकी, उसको पढ़ा तो दिया जाता है, एविडेंसेस क्या क्या हैं, या किसी और थ्योरी को उठा ली जाए उसके एविडेंसेस की खोज तो कोई नहीं करता, सब लोग पढ़ लेते हैं। लेकिन बहुत सारे सवाल हम शास्त्रों पर तो ज़रूर डालते हैं कि राम जी थे नहीं थे, कृष्ण थे नहीं थे, ये कैसे हो जाता था, पुष्पक विमान कैसे चलता था, क्या साइंस थी, क्या टेक्नोलॉजी थी, इतने सारे लोग कैसे इकट्ठा हो जाते थे कुरुक्षेत्र में, या फिर इतने सारे वानर कैसे थे राम जी की सेना में, बहुत सारे प्रश्न उठते हैं।
पर इतने सारे प्रश्न पर कोई पढ़ने की चेष्टा तो नहीं करता हमारे शास्त्रों को, ये बात तो सत्य है। सवाल इतने ज़्यादा है तो अध्ययन तो उतना होना चाहिए था। तो अगर हम अध्ययन करें हमारे शास्त्रों का, हम पाएंगे हमारे शास्त्रों में, हमारे आचार्यों में भी, जो आचार्य रहे थे और जो शास्त्र भी हैं हमारे, दोनों में ही ज्ञान लेने की विधि क्या है, ज्ञान का लक्ष्य क्या है, ज्ञान ले कौन रहा है, इन सब के बारे में चर्चा है। विश्व कई बार विश्वास नहीं होता कि गीता जो एक्चुअली गीता को अगर आप सर, सिर्फ श्लोक वाली गीता लें छोटे छोटे अक्षरों में, आ, इतनी सी इतनी सी होती है, शायद मेरे पास अगर हो मैं दिखा भी सकता हूँ, इतनी सी मैं इतनी सी होती है वो छोटी सी गीता, इतनी मोटी और इतनी सी, उतने में सारे श्लोक हैं और उन श्लोकों में इतनी सारी बातें की गई हैं। गीता के तेरहवें अध्याय में ये बात चल रही है कि ज्ञान का लक्ष्य क्या है, ज्ञान लेने की प्रक्रिया क्या है और ज्ञान ले कौन रहा है। Object of knowledge, process of knowledge and who is taking the knowledge, knower. इतना डिटेल्ड, इतना थॉटफुल, मतलब लोग नॉलेज तो ले लेते हैं लेकिन ये कभी नहीं सोचते उसका ऑब्जेक्ट क्या होना चाहिए। कई बार आ, लोग डिग्री ले लेते हैं पर उनको ये समझ में नहीं आता कि वो कि मैंने चार साल अपना आ, जो डिग्री ली है उसका कुछ भी यूज़ तो नहीं आ रहा जॉब में, तो उसका लक्ष्य क्या रहा, उसका ऑब्जेक्ट क्या होना चाहिए नॉलेज का, नॉलेज की प्रोसेस क्या होनी चाहिए। गीता में वर्णन है तेरहवें अध्याय में। और यही नहीं, नॉलेज को लेने का तरीका क्या होना चाहिए, प्रमाण, एविडेंस जिसको बोल सकते हैं, जिसके ऊपर बहुत सारे प्रश्न किए जाते हैं कि क्या है एविडेंस। एविडेंस के नेचर को लेकर ही बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात की गई है। तो एविडेंस को लेकर बहुत सारी चर्चा की गई है। तो कुछ आचार्य तो दस तरीके के एविडेंसेस लिस्ट कर देते हैं कि ये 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 एविडेंसेस हैं। उन एविडेंसेस में वो लेते हैं, जैसे एक प्रकार का एविडेंस हो गया कि ठीक है आप मुझे देख पा रहे हैं, मैं आपको देख पा रहा हूँ, तो कोई मिथ्या बचा ही नहीं कि ठीक है मैं दिख रहा हूँ तो मैं एग्जिस्ट करता हूँ। ऐसा नहीं है मैं सिर्फ स्क्रीन पे हूँ, मेरी कोई एनिमेटेड रिकॉर्डिंग या एनिमेटेड कोई शो चला रहे हैं आपके आ, जो होस्ट हैं वो, तो ऐसा तो नहीं है आप देख पा रहे हैं। देखना अपने आप में एक प्रणाम प्रमाण माना गया है जिसको बोले बोला गया प्रत्यक्ष। दूसरी कैटेगरी अनुमान की, जिसको आज के समय में प्रमुख रूप से जो हमारे साइंस है उसमें यूज़ किया जाता है कि कोई एविडेंस है आपके पास प्रत्यक्ष रूप से, उससे फिर आप कुछ चीज़ का अनुमान कीजिए, ये प्रमाण मा, माना गया है। फिर एक प्रमाण माना गया है इतिहास, कि किसी जगह पर अगर कोई बहुत लंबे समय से कोई बात चली आ रही है तो ज़रूर कुछ ना कुछ उसमें प्रमाण है, कुछ ना कुछ फैक्ट रहा होगा, तो वो एक प्रमाण रहता है। फिर श्रुति आती है, श्रुति मतलब हमारे शास्त्र, शास्त्रों को प्रमाण के रूप में लिया गया है कि ये अपौरुषेय हैं।
तो ऐसे कर करके बहुत सारे प्रमाण लिए जाते हैं, फिर चर्चा की जाती है हमारे आचार्यों के द्वारा भी, कुछ शास्त्रों में भी ये चर्चा की जाती है कि कौन सा प्रमाण लेना चाहिए ज्ञान की खोज के लिए। और स्पेशली ज्ञान के बारे में जब बात की जाती है तो सबसे पहले ये चर्चा होती है कि ज्ञान का लक्ष्य क्या होना चाहिए। तो चलो वो अगर निर्धारित कर दिया जाता है कि ज्ञान का लक्ष्य है, चलिए मोक्ष की प्राप्ति भी होनी चाहिए, सुख भी प्राप्त होना चाहिए, तो ज्ञान का लक्ष्य अगर मोक्ष की प्राप्ति भी है तो हमें ऐसे टॉपिक्स को अप्रोच करना पड़ेगा जो हमें प्रत्यक्ष रूप से नहीं दिखते, आत्मा परमात्मा। तो फिर उनके लिए ज्ञान लेने का कौन सा प्रमाण एक्सेप्ट किया जाना चाहिए? प्रत्यक्ष रूप से ज़्यादा कुछ नहीं दिखेगा। जब ज़्यादा कुछ चीज़ें प्रत्यक्ष रूप से नहीं दिखेंगी तो अनुमान से भी ज़्यादा कुछ नहीं पता लगाया जा सकता, एक हद तक पता लगाया जा सकता है। तो इसीलिए बहुत सारे विचार, बहुत सारे अलग-अलग दृष्टिकोण से इस चीज़ को निर्धारित किया जाता है कि श्रुति प्रमाण से हमें शुरू करना चाहिए, उसको एक्सेप्ट कर लेना चाहिए, उसको इनफॉलिबल माना गया है कि वो है तो सही है। अब देखने की ये बात है कि कभी भी हमारे शास्त्रों में या आचार्यों के द्वारा भी और ना हमारे कल्चर में कभी ऐसा था कि ब्लाइंड फॉलोइंग, जिस चीज़ को विशेष रूप से लोग आ, विरोध करते हैं जिस चीज़ का, कि बस किसी जगह लिखा हुआ है तो बस पढ़ लिया तो है ये। जैसे अगर गोमूत्र को लेकर, गो मैं को लेकर बहुत सारे लोग विपत्ति करते हैं, ऐसी बात नहीं थी। सिर्फ जो शास्त्रों में दिया हुआ था उसको लेकर फिर लोग अपने साधना के माध्यम से और किसी और माध्यम से भी फिर वो उस चीज़ की खोज में लगते थे। तो रैशनैलिटी या फिर इन्फेरेंस या फिर प्रत्यक्ष, ये प्रमाण भी उसी के सबसेट में हो जाते थे कि उन प्रमाणों को यूज़ करके हम उस दिशा में खोज कर रहे हैं कि है या नहीं है, पर किस चीज़ के बारे में खोज करनी है ये हम श्रुति से ले लेते थे पहले। अब इस चीज़ से बहुत फ़ायदा होता था और ये एक बहुत बड़ा आ, हेल्प करेगा ये जो अभी करंट पॉइंट हम लेंगे आप सबके लिए भी, जब आप वेदों के बारे में चर्चा करते हैं किसी अनजान व्यक्ति से। देखिए, अगर आपको किसी का लैपटॉप मिले या फिर किसी के जीमेल अकाउंट में लॉगिन करना है तो आप कैसे शुरू करेंगे? एक तरीका हो सकता है शुरू करने का कि आप खुद ही उसको अलग अलग कुछ कोड्स डाल के देखें, वन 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 <laughs> या ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, कई लोग तो ऐसे ही रख देते हैं तो ये तो सबसे कॉमन चल जाते हैं, या फिर one two three four five ऐसे करके भी कई बार चल जाते हैं। लेकिन अगर कोई व्यक्ति के ये सब कॉमन वाले नहीं हैं तो अगर आप खोज करने में लग जाएं कि आपने किसी से रेफरेंस नहीं लिया कि क्या पासवर्ड है उस लैपटॉप का, उस फ़ोन का, फ़ोन में पैटर्न्स होते हैं ज़्यादातर, ये एग्जांपल शायद ज़्यादा रिलेट कर पाएँ पैटर्न्स का, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब मान लीजिए आपके पास फ़ोन था किसी एक व्यक्ति का, उसका दोस्त है आपके पास।
तो एक तरीका है आप उस व्यक्ति से पूछ लें कि क्या कोड था, आपने देखा क्या उस व्यक्ति को यूज़ करते हुए, तो वो बता दे हाँ ऐसे था कोड। तो एक तरीका है उससे पूछ लिया आपने <clears throat> और उस उसको ट्राई करके देख लिया। तो ट्राई किया आपने, ऐसा नहीं आपने अंधा विश्वास किया, पर किसी से पूछ भी लिया जिससे आपके पास कुछ ट्राई करने के लिए शुरुआत में सैंपल्स हों। जो मॉडर्न साइंस करने का प्रयास करती है <clears throat> वो ये प्रयास करती है कि हम खोज बिना किसी आ, क्या बोल सकते हैं इसको, एग्जाम्स जो हम ले रहे हैं, जो हम आ, पहले से ही ले रहे हैं कि क्या हो सकता है पासवर्ड इस फ़ोन का, वो हम खुद ही सोचेंगे, हमें खुद ही रिसर्च करेंगे, हम कर करके देखेंगे ट्राई। पर आप सब इस चीज़ को ट्राई भी करके देख सकते हैं। जब आप ट्राई करेंगे पासवर्ड, बहुत मुश्किल होता है उसे खोल पाना। पहली बात, पॉसिबिलिटीज़ इतनी सारी इतनी सारी है। पाँच डिजिट, दो डिजिट का भी आपको पासवर्ड खोलना है, नंबर लॉक अगर दो डिजिट का भी है वो, में सौ पॉसिबिलिटीज़ हो सकती हैं उस पासवर्ड की, सौ। और तीन डिजिट का हो गया तो हज़ार, चार का हो गया दस हज़ार। व्यक्ति एक ही है जो रिसर्च कर रहे हैं, मान लीजिए तीन डिजिट का भी हो गया, हज़ार पॉसिबिलिटीज़ हैं और आपके पास कुछ है नहीं पता लगाने के लिए, तो बहुत लंबा समय लग जाएगा। ऊपर से लंबा समय लग जाएगा, ऊपर से आपको एक शीट मेंटेन करनी पड़ेगी कि क्या चीज़ मैंने ट्राई कर ली है। तो आपको हर बार पासवर्ड चेंज कर रहे हैं, फिर उसका रिकॉर्ड बनाना पड़ेगा, ये ट्राई हो गया, ये काम नहीं किया, फिर अगला ट्राई किया, फिर ये रिकॉर्ड करना पड़ेगा। तो आपको रिकॉर्ड मेंटेन करना पड़ेगा क्या क्या डायरेक्शंस आपने ट्राई कर ली जो वर्क नहीं की, और आपको ये भी रिकॉर्ड रखना पड़ेगा कि और किस क्या क्या ट्राई करना है। लेकिन अगर आपके पास एक व्यक्ति है, एक मित्र है जिस जिसने देखा था उस व्यक्ति को फ़ोन यूज़ करते हुए, वो अगर तीन चार बता दे कि ठीक है ऐसे मैंने देखा था उसको, एक बार ऐसे देखा था उसको, एक बार ऐसे देखा था, तो आपके पास राइट अवे शुरू करते टाइम ही आपके पास तीन बहुत प्रोबेबल सेट हो जाता है कि इस चीज़ को ट्राई करके देखते हैं। उसको ट्राई किया, वर्क किया, तो आप राइट अवे उसको खोल सकते हैं। तो जो श्रुति प्रमाण हमारे जो परंपरा होती थी उसमें यूज़ किए जाते थे, वो इसी तरीके से वर्क करते थे कि ठीक है आत्मा, परमात्मा या फिर साइंस को लेकर भी जो डिटेल्स बताई गई हैं ये हैं, इसको लेकर अब आप अनुभव करने का प्रयास कीजिए। अगर आप आध्यात्मिक डायरेक्शन में देखते हैं तो आप फिर हठ योग का प्रयोग कीजिए, आप अंदर जाने का प्रयास कीजिए, जो जो विधि मेंशन है उसके द्वारा वो अनुभव लेने का प्रयास कीजिए जो आपको बताया गया है। और फिर अगर आप वैज्ञानिक डायरेक्शन में देख रहे हैं तो वो जो चीज़ें बताई गई हैं उस चीज़ को लेकर एक्सपेरिमेंट कीजिए। तो ये शॉर्टकट वे होता था, राइट अवे आप देख सकते हैं कि वो सही है गलत है। पर जो आज के समय में हो रहा है वो हम क्या कर दे रहे हैं, इन चीज़ को एक माइथोलॉजी, माइथोलॉजी टर्म अलग तरीके से यूज़ की जाती है वैसे तो, पर या फिर इनको फेबल स्टोरीज, कहानियों के रूप में जब हटा देते हैं एक तरफ, गीता को भी बहुत बहुत अलग-अलग दृष्टिकोण से देखते हैं। मॉडर्न लोग लाइफ, लाइफस्टाइल बुक के रूप में चल जाती है, धार्मिक रूप में ये धार्मिक स्थलों में चल जाती है, धर्म गुरुओं के अलग-अलग आश्रमों में चल जाती है। वैज्ञानिक लोग बहुत परे हैं गीता से, वो वहाँ पर नहीं चल रही है। तो जब इसको परे कर देते हैं, फिर हम खुद विज्ञान के क्षेत्र में आगे बढ़ने का प्रयास करते हैं, तो ये वैसे ही हो जाता है एंड्रॉयड फ़ोन को खुद ट्राई करना खोलने का, तो पूरा वंचित हम रह गए। जिस प्रकार से अगर हम देखें कि गीता में कैसे तत्व का निरूपण हो रहा है और मॉडर्न साइंस में कैसे किया जा रहा है, अगर हम चर्चा करनी शुरू करें इस डायरेक्शन में, तो अभी आप देखेंगे तो गीता में जो बताया गया है, सातवें अध्याय में थोड़ी चर्चा हो रही है कि हमारी दुनिया कैसे बनी हुई है, पूरा रियलिटी। तो कृष्ण बोल रहे हैं चौथे, चौथे श्लोक में, भूमिरापो नलो वायु खं मनो बुद्धिरेव च अहंकार इति यं मे भिन्ना प्रकृतिरष्टधा। ये जितनी भी प्रकृति है, मैटर जिसको बोलते हैं आज के समय में, एग्जैक्ट तो उसको सिनोनिम नहीं बोल सकते, वो इन पदार्थों से बनी हुई है। भूमि, आपो, अनलो, वायु, खम, ये पंच महाभूत जिसको हम बोलते हैं। फिर इसके बियॉन्ड भी कुछ वो बोलते हैं, मन, बुद्धि, अहंकार, ठीक है, ये बोलते हैं ये हमारी बाहर की प्रकृति है। फिर आगे बढ़ते हैं कृष्ण, फिर ये बोलते हैं इसके बियॉन्ड भी एक चीज़ है, अपरेयं मितस्त्वन्यं प्रकृति विद्धि में पराम जीवभूता महाबाहो ययेदं धार्यते जगत। फिर बोलते हैं इन सब के परे एक प्रकृति है, इन सब के परे, पराम इससे परे है, जीवभूताम वो है जीव, वो है चेतना, ययेदम धार्यते जगत, और उससे इस जगत में कई सारी चीजें होती हैं इन दोनों के कॉम्बिनेशन से। तो ये है हमारी गीता का जो मॉडल है वर्ल्ड को लेकर कि मैटर ये है और चेतना ये है। अब अगर हम देखें हमारी साइंस क्या करने का प्रयास करती है, साइंस और दर्शन। सबसे पहले साइंस क्या है, कई बार आप देखेंगे साइंस के स्टूडेंट्स बहुत बहुत बढ़िया स्टूडेंट्स रहेंगे, बहुत आ, मेधावी छात्र भी होंगे, अच्छे टॉपर्स से भी आप बात कीजिए। आप सबको मैं ये होमवर्क के रूप में या फिर एक बहुत इंटरेस्टिंग एक्सरसाइज के रूप में शेयर कर सकता हूँ। आप सब उनसे पूछिए साइंस की डेफिनेशन बताइए, साइंस क्या है। बहुत अच्छे अच्छे आंसर्स मिलेंगे आपको। हो सकता है स्कूल में लिखने पे मार्क्स भी मिल जाए, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन मैं आपको बहुत हैप्पीली ये गारंटी दे सकता हूँ 95% से ज़्यादा लोग इसको गलत दे देंगे इसका आंसर। हम में से ज़्यादातर लोग सोचते हैं साइंस नॉलेज है, साइंस नॉलेज बिल्कुल भी नहीं है, साइंस की ये डेफिनेशन नहीं है, शास्त्रों के अनुसार नहीं, साइंस की ही डेफिनेशन ज्ञान के रूप में नहीं है। साइंस है एक मेथड, एक प्रक्रिया। वो प्रक्रिया की डेफिनेशन है तीन चार चीज़ें कि ये चीज़ होनी चाहिए, तो ये साइंटिफिक है, ये साइंस का मेथड है। आप किसी भी जगह जाके देखेंगे, science is a tool, science एक उपकरण है, एक माध्यम है जिसके द्वारा नॉलेज को डेवलप किया जाता है। जिस प्रकार से हम ड्राइंग बनाते हैं, हम ब्रशेस यूज़ करते हैं, कलर्स यूज़ करते हैं और पिक्चर पेंट करते हैं। पिक्चर अलग है, उपकरण अलग है। उपकरण को पिक्चर नहीं बोल सकते। तो जिस प्रकार से पेंट ब्रश से हम ब्रश करते हैं और पिक्चर अलग है और हमारा जो ब्रश है वो अलग है, उसी प्रकार से साइंस उपकरणों के रूप से यूज़ है, वही है साइंस। साइंस कभी भी थ्योरीज नहीं है जो साइंस के रूप से डेवलप की जा रही हैं, याद रखिएगा। और कई बार क्या होता है, जो इस संसार के बारे में हमें चीज़ें पता चलती हैं अपने साइंस के बुक्स में, जैसे ये दुनिया कैसे आई, बिग बैंग से आई, या फिर ज़िंदगी कैसे आई, ठीक है, डार्विन थ्योरी से हमें कई बार पता चलता है, कई सारी चीज़ें पता चलती हैं। चेतना के बारे में यूजुअली यही दिया जाता है कि ये एग्जिस्ट नहीं करती, या फिर अलग अलग तरीके से इसको पहले की तरह छोड़ दिया जाता है। पदार्थ क्या है, मैटर क्या है, anything that occupies space and has weight is you know, इस तरीके से कुछ कुछ करके डेफिनेशंस दी जाती हैं। तो इन डेफिनेशंस दी जाती हैं, कई थ्योरी कई थ्योरी थ्योरीज भी दी जाती हैं। पर कई बार क्या होता है, जैसे बिग बैंग थ्योरी है, तो बिग बैंग थ्योरी है या नहीं है सही, अभी उस पर कमेंट नहीं कर रहे। पॉइंट ये है, वो साइंस के माध्यम से हमने एक थ्योरी बना दी है, वो साइंटिफिक थ्योरी है भी या नहीं, कई बार ये भी प्रश्न होता है, क्योंकि साइंटिफिक कोई चीज़ होना, उसमें ये सब फैक्टर्स होने चाहिए कि वो फॉल्सिफायबल होना चाहिए, उसको गलत भी प्रूव करने का स्कोप होना चाहिए, वो रिपीटेबल होना चाहिए, बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो कई बार इस जो बड़े क्वेश्चन होते हैं स्पेशली लाइफ को, लाइफ में हमारी, कि जीवन कहाँ से आया, ये दुनिया कहाँ से आई, इन सब चीज़ों को थ्योरी के रूप से पढ़ा दिया जाता है, पर कई बार वो खुद साइंटिफिक भी नहीं होती, साइंस के नाम पर पढ़ा दी जाती है। जैसे बिग बैंग थ्योरी है, मान लीजिए सही है गलत है जो भी है, पर वो रिपीटेबल तो बिल्कुल भी नहीं है। तो अपने आप साइंस के हेल्प से उस डायरेक्शन में पॉइंट आउट किया जा रहा है, साइंटिफिक है भी नहीं वो उसका नेचर, उसको रिपीट नहीं कर सकते आप राइट अवे। कई और ऐसी थ्योरीज हैं। तो साइंस क्या कर रही है आज के समय में, जब हम अपने टेक्स्ट बुक्स में पढ़ते हैं तो साइंस के माध्यम से कई बार ऐसी भी चीज़ें पढ़ा दी जाती हैं जो दर्शन का पार्ट होती थी, जो फिलॉसफी का पार्ट है। और हमारे जो शास्त्र होते थे उनमें ये डिव, ये डिवीज़न अच्छे से किया जाता था, भाई ये प्रमाण है, ये ज्ञान है, इस प्रमाण को यूज़ करके। अभी क्या करते हैं, साइंस पर श्रद्धा दिलवाकर कि साइंस साइंटिफिक होना चाहिए सब कुछ। कई बार अनसाइंटिफिक चीज़ें भी उसी में जोड़ दी जाती हैं और पढ़ा दी जाती हैं थ्योरीज के रूप से। बुक्स में गलत वर्ड्स नहीं यूज़ करेंगे, वहाँ पर यही लिखा जाएगा it was assumed, it was concluded, people thought that it is like this. वहाँ पर वर्ड्स गलत यूज़ नहीं होंगे, पर लोगों को ऐसा पिक्चर मिल जाएगा कि एज if ये साइंस है और शास्त्र वगैरह साइंस नहीं है। तो क्या होता है, हमारे दर्शन और विज्ञान में एक बहुत गहरा संबंध है। तो विज्ञान का का जो सदुपयोग है वो बस इस लेवल पे है कि हम विज्ञान को यूज़ करके दर्शन को टेस्ट कर सकते हैं कि भाई यहाँ ठीक है या नहीं है, उसको डेवलप कर सकते हैं। पर विज्ञान अपने आप में दर्शन नहीं है। विज्ञान कभी भी हमें थ्योरीज प्रोवाइड नहीं कर सकता, थ्योरीज को डेवलप करने में हेल्प कर सकता है, उनको इम्प्रूव करने में हेल्प कर सकता है। तो विज्ञान एक मेथड है, वहीं तक विज्ञान विज्ञान की सीमा है। तो अगर हम देखें गीता में जब चर्चा की जा रही है आ, हमारे मैटर को लेकर, हमारी चेतना को लेकर, दोनों बारे में, तो इसके बारे में तो कभी हमें पढ़ाया नहीं जाता आम आम तौर पर कि भाई आ, हम चेतना हैं, हम स्पिरिट स्पिरिचुअल बीइंग्स हैं। तो अक्सर रूप से केमिकल रिएक्शंस के रूप में ही हमारी चेतना तक को एक्सप्लेन कर दिया जाता है। पर आज हम चर्चा करेंगे इवन जो हमारा माइंड है, मन जिसको बोला गया गीता में, मन बुद्धि अहंकार, ये सूक्ष्म शरीर का पार्ट है जो कि करंट जिस तरीके से मैटर को बोला जाता है वो भी नहीं है। यूजुअली हम सोचते हैं जब मन बोला जा रहा है गीता में वो ब्रेन है, ब्रेन मन नहीं है। माइंड is mind बोला जाता है यूजुअली, शब्द को यूज किया जाता है। माइंड और ब्रेन डिफरेंट है, मन और ब्रेन डिफरेंट है। वो कैसे है अभी उसके बारे में थोड़ा चर्चा करना शुरू करते हैं साइंटिफिक रूप से। तो जब हम देखते हैं इस बारे में चर्चा बहुत आ, कुछ समय पहले शुरू हुई थी। तो प्रमुख रूप से इस फील्ड में चर्चा स्पेशली चामर्स थे, उन्होंने शुरू की थी। और ये साइंटिफिक फील्ड में बिल्कुल एक्सेप्टेड फैक्ट है कि बहुत सारी हार्ड प्रॉब्लम्स हैं साइंस में। हार्ड प्रॉब्लम्स किनको बोलते हैं? जिनके बारे में कोई सॉल्यूशन नहीं है, कोई थ्योरी तक भी नहीं है, कोई आइडिया नहीं है कि कैसे इसको एक्सप्लेन किया जाए एक साइंस की दृष्टि से। तो विज्ञान में कई कठिन प्रश्न, कठिन प्रश्न को ट्रांसलेट किया मैंने हार्ड प्रॉब्लम, वो एक टेक्निकल टर्म है कि जिनका कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिल पाया। लेकिन विज्ञान के भीतर केवल एक ही समस्या है जिसको हार्ड प्रॉब्लम बोलने लायक कहना चाहिए, द हार्ड प्रॉब्लम साइंस की, जो बिल्कुल कठिन है, वो क्या है? चेतना, कॉन्शियसनेस। कि कॉन्शियसनेस क्या है, इसको समझा कैसे जाए। और क्या देखते हैं हम चेतना के बारे में? ये डेविड चामर्स चामर्स ये एक प्रमुख व्यक्ति थे जिन, जिन्होंने इस चीज़ को बहुत हाईलाइट करने में हेल्प की थी। ये भी यही बोलते थे, सबसे कठिन सवाल है, ऑफकोर्स वो उन्होंने हिंदी में नहीं बोला, ये ट्रांसलेटेड है। सबसे कठिन सवाल है कि मस्तिष्क में शारीरिक प्रक्रिया वास्तविक वास्तविकता पर अनुभव को जन्म क्यों देती हैं। बेसिकली अनुभव जो हमें होता है वो कैसे जन्म दे सकती है। ये सारे, ये सारा मैटर जो हमारा हाथ है, हमारी जिह्वा है, हमारी दृष्टि, हमारी आंखें हैं, ये सब अनुभव को कैसे जन्म दे रही हैं, इसको क्वालिया बोला गया था। इसकी अपनी हिस्ट्री है, कैसे साइंस में ये टर्म शुरुआत हुई, उस हिस्ट्री पर ज़्यादा चर्चा नहीं करेंगे, पर इसको क्वालिया शब्द से डिनोट किया गया और ये हार्ड प्रॉब्लम बनी हुई है अभी तक और बनी रहेगी ऑफ कोर्स, क्योंकि जिस दृष्टिकोण से हम साइंस से समझने का प्रयास कर रहे हैं नहीं हो पाएगा। तर्क के दोनों पक्षों के लिए, लोगों के लिए, लो, क्वालिया को वास्तविक प्रमाण का प्रतिनिधित्व करने के लिए देखा जाता है कि सचेत धारणा गैर तंत्रिका होनी चाहिए। कहने का मतलब कि साइंस के द्वारा कॉन्शियसनेस और क्वालिया को एक्सप्लेन करना बहुत डिफिकल्ट है। तो क्या है क्वालिया? इस टर्म को यूज़ किया गया है हमारे अनुभव को डिनोट करने के लिए। जैसे आप समझिए, जैसे अभी आप मुझे देख रहे हैं, अभी आप मुझे जूम पर देख रहे हैं और अभी कुछ लोग इसको थोड़े समय बाद यूट्यूब पर देख रहे होंगे। तो जब मैं इसको बोल रहा हूँ और जिस प्रकार से ये आपके सिस्टम तक ट्रांसफ़र हो रही है इंफॉर्मेशन, वो सिर्फ और सिर्फ बिट्स में ट्रांसफ़र हो रही है, जीरो और वन, उसी में सारी इंफॉर्मेशन कोडेड है, ठीक है। और वो इंफॉर्मेशन कैसे वर्क करती है, वो आपके सिस्टम में आती है और उस सिस्टम में फिर एक इंटरफेस होता है। इंटरफेस जैसे आपका मॉनिटर है, तो जैसे अभी आप स्क्रीन मॉनिटर, कई लोग स्मार्टफोन पर देख रहे होंगे अभी ये वीडियो, कई लोग अभी लैपटॉप पर देख रहे होंगे, तो उन बिट्स को फिर रिप्रेजेंट किया जाता है पिक्चर्स के रूप में। जो सिग्नल्स ओरिजिनली इंटेंशन था, जैसे मैं वीडियो ऑडियो बोल रहा हूँ, वीडियो भी चल रही है मेरे साथ साथ, तो उन सबको वापस उसी फॉर्म में रिप्रोड्यूस किया जाता है। क्यों? क्योंकि कुछ लोग हैं जो उसी फॉर्म में समझना चाहते हैं। समझे? यहाँ तक, यहाँ तक काफ़ी क्लियर है। अब समझने वाली बात है, जब तक इंटरफेस नहीं रहेगा तब तक सिस्टम में बस ज़ीरो और वन है, ना हम समझ सकते ना वो उससे कुछ कुछ भी समझा जा सकता है, ज़ीरो और वन ही रहेगा। क्वालिया है क्या? क्वालिया यही है कि साइंटिस्ट ने देखा कि जो हमारा आमतौर पर जिस प्रकार से हम दुनिया को समझते हैं वो ये तरीका है कि भाई अगर कोई व्यक्ति कुत्ते के साथ घूम रहा है तो ठीक है, हमने देखा उसको, हम उसको देख पा रहे हैं, कुत्ते को कैसे देख पा रहे हैं, आ, मशीन को एक्सप्लेन कर देते हैं कि भाई आंखों में ऐसे गई, इन्वर्टेड इमेज बनी रेटिना पर, फिर ब्रेन में वो इन्वर्ट हो गई, फिर ऐसे हुआ, फिर वैसे हुआ। अल्टीमेटली आप जाकर देखिए ब्रेन में कैसे है वो स्टोर्ड।
वास्तविकता उसकी कैसी है ब्रेन में? ब्रेन में सिर्फ और सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स हैं, सिर्फ और सिर्फ। ध्यान दीजिएगा इस बात पर। तो आमतौर पर इसको कैसे एक्सप्लेन किया जाता है कि भाई ठीक है, आपने देखा व्यक्ति को, आ, कुत्ते को देखा, आपने इमेज आपके आंखों में बनी, आंख सेंसर की तरह है, कैमरा की तरह है, उसमें इन्वर्टेड इमेज बनी, ब्रेन में चली गई, वो ब्रेन में सिग्नल चले गए, आपने देख ली, बस खत्म, यहीं पर स्टोरी एंड कर दी जाती है। पर जो हार्ड प्रॉब्लम ऑफ क्वालिया है वो कहाँ पर आती है, जब साइंटिस्ट ने ये प्रश्न पूछने शुरू किए कि भैया अल्टीमेटली ब्रेन में क्या है, सिग्नल्स हैं, न्यूरल सिग्नल्स हैं, सिग्नल्स हैं सिर्फ, जैसे जीरो और वन मशीन में है और वैसे ही हमारी मशीन में जीरो वन है, मतलब ब्रेन में इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स हैं, वो फायर होते हैं या फायर नहीं होते, बस यही काम होता है, उसमें भी जीरो वन की तरह सिग्नल्स मान लीजिए। पर प्रश्न ये है, अब सबसे बढ़िया प्रश्न जिसका कोई भी उत्तर नहीं दे पाता, कि भैया हमारे सिस्टम पे जीरो और वन है, उसको तो रिप्रोड्यूस किया जाता है जानबूझकर एक मॉनिटर पे दिखाने के लिए, ये जीरो वन, ये संगम टॉक्स पर ये टॉक चल रही है, पर हमारे ब्रेन में कहाँ पर है वो कोई सिस्टम? क्योंकि ब्रेन के बाद तो कुछ है ही नहीं, मॉडर्न साइंस के अकॉर्डिंग कुछ नहीं बचा। तो ब्रेन में जो सिग्नल्स हैं, हमें अनुभव क्या होना चाहिए था? सिग्नल्स ही अनुभव होने चाहिए थे। ब्रेन में जब इसके अलावा कुछ भी नहीं है तो हमें बस सिग्नल्स अनुभव होने चाहिए थे, पर हमें तो कुत्ता दिखता है ना। <laughs> हम कुत्ता दिखता है, कुत्ता जब भौंकता है तो डर भी लगता है, हमें सिग्नल्स तो नहीं दिख रहे। अच्छा ये सिग्नल है, इस सिग्नल को डिकोड करना है, ओ मुझे डर लग रहा है, ओ मुझे डरना है, ओ अच्छा अब डर डरने की एक्टिंग करनी है, तो डरने की एक्टिंग करनी है, मैं फिर दोबारा ये कोड डालता हूँ और फिर डरने की एक्टिंग कर देगा सिस्टम। या फिर अच्छा कुत्ते का ओनर दिख रहा है तो कुत्ते का ओनर ये चीज़ डिनोट कर रही है, ये ये सिग्नल है, ये ब्रेन सिग्नल है, ये कुत्ते का ओनर है। अरे साफ साफ पिक्चर दिख रही है हमें, पिक्चर ब्रेन में रिप्रेजेंट की ही नहीं जा सकती। समझने का प्रयास कीजिए इस छोटी सी बात को। हमारे सिस्टम में पिक्चर स्टोर नहीं होती है। हमारे सिस्टम में कंप्यूटर सिस्टम हो, फोन सिस्टम हो, सिर्फ और सिर्फ बाइनरी ही स्टोर होती है, जीरो और वन। पिक्चर कहाँ पर है, उसको वापस रिप्रोड्यूस किया जाता है, उस सिग्नल को यूज़ किया जाता है। पर अगर सिर्फ हम सिस्टम की बात की जाए, उसमें कुछ और नहीं है। अगर हम सिर्फ ब्रेन है, जो आधुनिक रूप से प्रचलित, सबसे ज़्यादा प्रचलित जो धारणा है, क्योंकि न्यूरल साइंस वगैरह की लेटेस्ट डेवलपमेंट से ज़्यादातर लोग अनभिज्ञ रहते हैं, सो कॉल्ड साइंटिफिक लोग, अपने आप को साइंटिफिक बोलना तो बड़ा अच्छा लगता है, पर उनको अगर पता चले जो न्यूरल साइंस के लोग जिस प्रकार से सोच रहे हैं इस प्रश्न के बारे में, तो वो भी हैरान हो जाएंगे कि इसका कोई उत्तर नहीं है। हार्ड प्रॉब्लम बोला गया है इसको कि भाई आपके ब्रेन में न्यूरॉन्स हैं, उनके अलावा कुछ नहीं है, पर आपको कुत्ता कहाँ से दिख रहा है?
कुत्ता कहाँ से दिख रहा है? बहुत बढ़िया प्रश्न है ये, तो एक छोटा सा प्रश्न मैंने हाईलाइट किया है। तो इसको बोला जाता है क्वालिया, और ये है सबसे बड़ा प्रश्न साइंस में कि अगर कुत्ता नहीं है हमारे ब्रेन में, हमारे ब्रेन में तो कुत्ता नहीं है, ऑफ कोर्स नहीं है, उसकी इमेज न्यूरल फॉर्म्स में स्टोर्ड है, तो हमें तो न्यूरॉन्स फील होने चाहिए था, ब्रेन के ऊपर कोई भी लेयर नहीं है, तो कहाँ से दिखता है? गीता इसका उत्तर देती है, और हमारे अलग-अलग प्रकार से, कि हमारे मन जो है वो मन इस चीज़ को समझकर एक चित्र बना देता है जिसको आत्मा अनुभव करती है, चेतना अनुभव करती है। इसीलिए इस चीज़ को क्वालिया बोला जाता है। जो हमें इतने सारे अनुभव होते हैं, जैसे अभी आप बैठे हुए हैं तो अभी आप, आप में से कुछ लोग को एक्सपीरियंस हो रहा होगा, आनंद आ रहा होगा, या फिर जब एग्ज़ाम्स आते हैं आप सबको, आ, हमारे सबके सबने एक्सपीरियंस किए होंगे एग्ज़ाम्स वगैरह, कई बार डरावने सपने भी आते हैं कि मेरे एग्ज़ाम है और याद कुछ नहीं है, तो कई बार डर लगता है एकदम, जो वो फीलिंग होती है, ये क्वालिया है, इसको क्वालिया बोलते हैं, इसको अनुभव बोलते हैं। आ, इसको और शब्द क्या यूज़ करना चाहिए शास्त्रों से, आम, संस्कार बोल सकते हैं, वृत्ति, कई सारे अलग अलग टर्म्स हैं वैसे तो। विचार जो अभी आप सब सोच रहे होंगे, जैसे मैं बोल रहा हूँ, आप मेरे बोलते बोलते आए आप कई और सारी चीज़ें सोच रहे होंगे, अच्छा ये है तो ये है तो ये क्वेश्चन ज़रूर मैं पूछूंगा, इस प्रकार से कई सारी चीज़ें। रंग, रंग अपने आप में, रंग तो ब्रेन में एग्जिस्ट नहीं करते, तो इनको रिप्रोड्यूस कौन कर रहा है? ये मस्तिष्क कर रहा है, हमारा मन कर रहा है। देखना, सारी चीज़ें, इसको क्वालिया बोलते हैं। इसीलिए जो चामस थे इन्होंने इस चीज़ को बहुत हाईलाइट किया कि आप सब पेपर्स मत छापिए कॉन्शियसनेस पर, कि ये पेपर भी छाप दिया, ये कई बार साइंस में ये उलझ जाते हैं लोग, बस पेपर छापने में डिग्री लेने में निकल जाती है। वो बोले आप सोचिए कॉन्शियसनेस में एक्सपीरियंस कैसे हो रहा है, सबसे बेसिक सवाल, सबसे फंडामेंटल सवाल, सबसे बड़ा सवाल बन के रह गया ये साइंस का। इसको अलग अलग प्रकार से लोग फंसा देते हैं। कुछ साइंस साइंटिफिक लोग बोलते हैं कि आ, ये इल्यूजन है, जो पूरी रियलिटी है। मैं अब अब आपको टॉप न्यूरल न्यू, न्यूर, मतलब न्यूरल साइंस में जो आगे बढ़कर लोग हैं वो क्या उत्तर देते हैं, किस प्रकार से इसको समझाने का प्रयास करते हैं, वो बता रहा हूँ। कुछ लोग बोलने लगते हैं ये सब रियलिटी ना, ये इल्यूजन है, मतलब मैं और आप एग्जिस्ट ही नहीं करते, ये सब इल्यूजन में है हम, माया जिसको <laughs> ट्रेडिशनल रूप से बोला जाता था कि ये सब माया है। कुछ लोग क्या बोलते हैं, कुछ लोग घुमा देते हैं, साइंस में भी ये सब चीज़ें होती हैं कि देखिए यहाँ तक ब्रेन आ गया, यहाँ पर ब्रेन्स में न्यूरॉन्स ऐसे वर्क करते हैं, ऐसे ये वर्क होता है, और बस यहाँ से कॉन्शियसनेस आ गई। जो सबसे क्रूशल पॉइंट है प्रश्न का कि यहाँ से कैसे आ गई कॉन्शियसनेस, रुको रुको रुको, वहां पर वो चीज़ थोड़ा ऐसे ही कर देते हैं कि बस यहाँ से आ गई, यहाँ तक पहले डिटेल्स में फंसा देंगे कि देखो ब्रेन को समझो, रेटिना को समझो, ऐसे समझो वैसे समझो, और बस ब्रेन तक लाने के बाद बस यहाँ से कॉन्शियसनेस आ गई। नहीं, वहां से सबसे गहरे प्रश्न सवाल शुरू होते हैं। ब्रेन में सिर्फ न्यूरॉन्स हैं, क्या है इसका एक्सप्लेनेशन है? कोई एक्सप्लेनेशन नहीं। ठीक है, इसके अलावा एक लास्ट में एक रामबाण तरीका जिससे आप मॉडर्न जो दृष्टि रहती है विज्ञान की कि भाई आ, हम तो ब्रेन है, ब्रेन के अलावा कुछ है नहीं, आ, सब कुछ मैटर है, सोल का कोई प्रूफ नहीं है। ये है एक बच्चा नोआ, चार साल का बच्चा, अभी तो बड़े हो गए होंगे, ये चार साल का बच्चे थे जब इनकी ये फ़ोटो ली गई। और जो आप इनका जो एक्सरे देख रहे हैं वो एक्चुअली इन्हीं का एक्सरे है। और जो एक्सरे में थोड़ा आपको एक तो वाइट पार्ट दिख रहा है, वो बोन का पार्ट है, एक थोड़ा ग्रेश पार्ट दिख रहा है, और बाकी सारा डार्क ब्लैक है। ये जो डार्क ब्लैक है इसमें पानी भरा हुआ है, मतलब फ्लूइड भरा हुआ है, ब्रेन फ्लूइड बोलते हैं उसको। तो कई बार लोग बोलते हैं ना भेजा खाली है क्या, भेजा खाली है क्या, तो असलियत में एक मेडिकल कंडीशन होती है जिसको हाइड्रोसेफेलस बोलते हैं। हाइड्रोसेफेलस कई बार एक्सट्रीम सिचुएशन में पहुंच जाती है जिसमें 95% तक, कभी-कभी 97% तक ब्रेन फ्लूइड से ही भरा होता है। मतलब ब्रेन होता नहीं है, बस भरा होता है फ्लूइड, जिसमें कोई भी प्रोसेसिंग की एबिलिटी ही नहीं है, कोई भी, समझिएगा ये साइंटिफिक रूप से कोई भी एबिलिटी नहीं है। और इस बच्चे को, और ये अकेला केस नहीं है, पूरा एक कंडीशन बोली जाती है हाइड्रोसेफेलस, एक्सट्रीम केस लिया है मैंने। इस बच्चे में सिर्फ चार प्रतिशत ब्रेन सब्सटेंस था, जिसमें कोई भी कैपेबिलिटी नहीं है इवन जीवन को धारण करने के लिए मॉडर्न विचार के रूप से। पर यह बच्चा आराम से बातचीत कर पाता था, एक नॉर्मल अपना जीवन व्यतीत कर पा रहा था। कुछ ऐसे बच्चे थे जो अपने कॉलेज तक ग्रेजुएट भी कर गए, उनका आईक्यू लेवल 120 था, जबकि उनकी हाइड्रोसेफेलस कंडीशन 96% के करीब थी। आपको ये समझाने के लिए कि इस दुनिया में, इस शहर में लोग रहते हैं, इस ये शहर खाली नहीं है, बस एक व्यक्ति को दिखाना है जो शहर में रहता है, तो रहता है, कोई ना कोई रहता हो, खाली नहीं है शहर, खत्म हो गई बात। आपको इस चीज़ को प्रूव करने के लिए हम भौतिक धरातल से ऊपर हैं, हम मैटर नहीं है, हम ब्रेन के बियॉन्ड हैं। ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए, एक एग्जाम्पल चाहिए, एक एग्जाम्पल, एक एग्जाम्पल ले लिया आपने, जिस जिस चीज़ को साइंस एक्सप्लेन नहीं कर पा रही वहीं ध्वस्त हो जाता है सारा मॉडल। इसको ऐसे नहीं बोल सकते आप कि ये एक्सेप्शन है। अरे एक्सेप्शन है, एक्सप्लेन तो कीजिए एक्सेप्शन को। आप एक्सेप्शन बोलकर एक्सप्लेनेशन नहीं दे रहे आप, साइंटिफिक नहीं है बोल देना कि एक्सेप्शन है। तो बस एक एग्जाम्पल, एक फिनोमेना हाइड्रोसेफेलस से ही इस चीज़ को क्लैरिटी मिल जाती है कि ब्रेन के बियॉन्ड भी एग्जिस्टेंस है। तो जो गीता बात कर रही है मन बुद्धि अहंकार, वो तो सूक्ष्म शरीर की बात हो रही है, उस चीज़ को भी साइंस अच्छे से मॉडल नहीं कर पाई है अभी तक। बाकी बात चेतना की तो बात ही छोड़ दीजिए। तो सिर्फ ये ही नहीं, कई सारे एम्पेरिकल एविडेंसेस भी हैं जिससे हम गीता के ये जो सिद्धांत है कि मन बुद्धि और अहंकार भी एग्जिस्ट करता है, उसको हम देख सकते हैं। जैसे एक प्रोजेक्ट लिया गया था, अवेयर प्रोजेक्ट।
उसमें जो नियर डेथ सिम्टम्स होते हैं, जब व्यक्ति शरीर छोड़ने वाला होता है उस चीज़ को परखा जाता है, या फिर क्लिनिकल डेथ सिम्टम्स होते हैं उनको स्टडी किया गया। 2014 की आई थिंक ये प्रोजेक्ट था, 2000 लोगों को स्टडी किया गया था और उनमें से कई लोग ये बोले थे हमें कई अनुभव हुए क्लिनिकल डेथ में जब ब्रेन एकदम काम नहीं करता है। तो ये भी अलग एविडेंस है, आउट ऑफ बॉडी एविडेंस है अपने आप में। रीइंकार्नेशन को कोई व्यक्ति अगर स्टडी करना चाहे, ऑल्दो उतना साइंटिफिक डोमेन में ये नहीं आएगा, फिर भी कई रुचिकर इसमें इंसाइट्स मिलेंगी और रिपीटेबल नहीं भी होने के बावजूद इस चीज़ में आप बहुत सारे रेफ़र कर सकते हैं। आप एक बुक रेफ़र कर सकते हैं डीमिस्टिफाइंग रीइंकार्नेशन, आप रेफ़र कर सकते हैं कुछ वीडियो जो अवेलेबल होंगी डॉक्टर आयन स्टीवनसन की रीइंकार्नेशन वगैरह पर। तो आ, हम यहीं पर अभी कंक्लूड करेंगे कि कैसे हमने चर्चा किया कि कैसे गीता का जो दर्शन है वो बहुत डेवलप्ड दर्शन है, उसमें चर्चा की जा रही है नॉलेज का गोल क्या होना चाहिए, प्रोसेस क्या होनी चाहिए, और जो हमारे शास्त्र हैं उनमें प्रमाणों के ऊपर चर्चा भी हो रही है और प्रमाण एक्सेप्ट किए जाते हैं, फिर शास्त्र यूज़ किए एक्सेप्ट किए जाते हैं, फिर उनके ऊपर फिर हम अपने रैशन रैशनल लॉजिकल फ्रेमवर्क भी लगाते हैं। पर मॉडर्न ज़माने में हम क्या कर रहे हैं, मॉडर्न ज़माने में मतलब वैज्ञानिक रूप से हम कई बार क्या कर देते हैं, साइंस को यूज़ करते हैं। साइंस जो कि सिर्फ उपकरण के माध्यम से नॉलेज को डेवलप करने के लिए यूज़ की जाती है, और कई थ्योरीज जो साइंटिफिक नहीं भी हैं उनको साइंस के साइंटिफिक के नाम पर चला देते हैं। लेकिन हमने देखा कि इस प्रकार से जो गीता का दर्शन है मन को लेकर, उसको आधुनिक ज़माने में स्पेशली टॉप मोस्ट टॉप नॉच जो न्यूरल साइंटिस्ट हैं वो एक्सेप्ट कर रहे हैं कि किस प्रकार से ये जो क्वेश्चन है चेतना का, ये दूर दूर तक आंसर्ड नहीं है। क्वालिया, सिंपल सी बात कि मैं आपको देख रहा हूँ, आप मुझे देख रहे हैं, इसका भी कोई आंसर नहीं है। तो इस चीज़ को एक्सेप्ट किया गया है कि चेतना का कोई उत्तर नहीं है, ये हार्ड प्रॉब्लम है साइंस में। इस चीज़ को टॉप जैसे कॉलेजेस वगैरह में स्टडी करते हुए वो गीता को क्वेश्चन करते हैं, पर कई बार इन चीज़ों के बारे में अनभिज्ञ रहते हैं। और हमने चर्चा किया लास्ट में एक सुंदर सा एग्जाम्पल नोआ का लेकर कि किस प्रकार से हाइड्रोसेफेलस की कंडीशन को एक्सप्लेन नहीं किया जा सकता, फिर भी बहुत अच्छे लिविंग केसेस ऐसे रहे हैं जिनमें हम देख सकते हैं कि ब्रेन के बियॉन्ड भी एग्जिस्टेंस है। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद। अभी प्रश्नों के लिए मैं समय देना चाहूँगा। तो सुनील जी प्रश्न पूछ रहे हैं कि चेतना और कॉन्शियसनेस और सबकॉन्शियसनेस में क्या अंतर है स्पिरिचुअलिटी में। तो पहले तो हमें समझना है कि कॉन्शियस और सबकॉन्शियस माइंड कई बार देखिए कितना बड़ा वो दिक्कत हो जाती है जब हम शास्त्रों को स्वीकार नहीं करते हैं। तो क्या होता है दिक्कत, जो साइकोलॉजिस्ट होते हैं वेस्टर्न साइकोलॉजिस्ट, वो बहुत सारी चीज़ें यूज़ करते हैं, भाई माइंड है, सबकॉन्शियस माइंड है, सब चीज़ें हैं। पर जैसे आप साइंटिफिक दृष्टि से आएंगे वेस्टर्न साइंस में, वो बोलते हैं ये सब है ही नहीं, सब कुछ मैटर है। फिर आप मान लीजिए आर्ट्स की डायरेक्शन में आएंगे, आर्ट्स में वो लोग म्यूज़िक के बारे में चर्चा करेंगे, अलग अलग इंस्ट्रूमेंट्स सीखेंगे। पर जब आप सिर्फ केमिकल्स हैं, प्रैक्टिकली आपने ये माना हुआ है आप केमिकल्स हैं, तो भाई केमिकल्स को क्या ज़रूरत है कुछ म्यूज़िक सुनने का, कुछ आनंद लेने का? तो बहुत बड़ा कन्फ्यूजन है हर एक ब्रांच ऑफ नॉलेज में वेस्टर्न मॉडल में। पर जब हम देखते हैं, जब हमारे शास्त्र स्वीकार किए जाते हैं, तो एक ही रियलिटी को अलग अलग दृष्टिकोण से, जैसे आयुर्वेद में हम यूज़ करते हैं उसी रियलिटी को कि चेतना भी है, मन भी है, मस्तिष्क भी है, तो फिर बॉडी के ऊपर क्या प्रभाव डालते हैं, ठीक है, इसको स्टडी किया जाए। और फिर हम यूज़ करते हैं हमारे आध्यात्मिक विद्या दर्शन का कि कैसे हम मोक्ष की तरफ आगे बढ़ें। अलग अलग शास्त्र हैं एक ही चीज़ को अलग अलग एंगल से अप्लाई करने के लिए। तो जैसे सबकॉन्शियस और कॉन्शियस माइंड, इसको यूजुअली मोटिवेशनल स्पीकर्स, इंस्पिरेशनल जो वीडियोस होती हैं उनमें यूज़ किया जाता है, अलग अलग पता नहीं चीज़ें एक्सप्लेन करने के लिए। उनके अनुभव रहते हैं, सही अनुभव हैं, पर उनको कभी भी आप वैज्ञानिक दृष्टि से एक्सप्लेन नहीं कर पाते वो लोग। पर जब हम कॉन्शियसनेस और सबकॉन्शियसनेस के बारे में चर्चा करते हैं शास्त्रिक रूप से, तो उसमें चार लेवल्स बोले गए हैं, अलग अलग तरीके से इसको व्याख्या की गई है। तो जागृति, स्वप्न, सुषुप्ति और तुरिया, जहाँ तक मुझे याद है, ये तीन चार स्टेट्स यूज़ की गई हैं हमारे कॉन्शियसनेस को रेफर करने के लिए। जागृति मतलब जैसे हम अभी इस इस दुनिया को अनुभव कर रहे हैं, इसको जागृति बोलेंगे। जागृति। स्वप्न, स्वप्न वो है जब हम सोते हैं पर जो हमारी मन बुद्धि अहंकार होती है उसमें बुद्धि क्या काम कर, करती है, वो मन के जो एक्सपीरियंसेस हैं उनको ब्लॉक लगा देती है कि अभी थोड़ी शांति चाहिए। इसलिए बुद्धि का एक आ, क्या बोलते हैं उसको, एक कैरेक्टरिस्टिक फंक्शन है जो भागवत पुराण में बताया गया। बुद्धि का एक फंक्शन नींद भी है। तो नींद बुद्धि का कार्य होती है। बुद्धि क्या कर देती है, मन में जो अलग अलग विचार चल रहे होते हैं उसको रोक देती है। पर कभी कभी क्या होता है, वो गेट अच्छे से नहीं लगता, तो वो कॉन्शियस जो हमारा मन होता है वो अलग अलग विचार पैदा करता है। तो जो स्वप्न स्थिति होती है उसमें क्या होता है, हम अवेयर रहते हैं पर इस दुनिया के अवेयर नहीं रहते। हम अवेयर रहते हैं अपने एक्सपीरियंसेस के, जो क्वालिया शब्द यूज किया गया था कि हमें याद आ रहा है, अच्छा एग्जाम चल रहा है, अरे मुझे याद क्यों नहीं आ रहा है कुछ, ओहो मेरा, अरे क्या आंसर है इसका, क्या आंसर है। <laughs> आप एग्जाम नहीं चल रहा है, कुछ भी नहीं चल रहा, पर आपको याद आ रहा है। क्यों? क्योंकि वो गेट अच्छे से नहीं लग रहा है, मन में अलग अलग विचार, उसको बोलते हैं स्वप्न। जब हमें स्वप्न आते हैं। सुषुप्ति वो स्टेट होती है जब हमें कुछ भी नहीं पता होता, जब हम उठते हैं और पता हमें लगता है बहुत अच्छे से सोया, मुझे कुछ भी नहीं याद।
तो हम उस समय पर जब कुछ भी नहीं याद, ऐसे ही लगता है जैसे अभी सोया था। तो जब अभी तो नहीं सोए थे, सोए तो काफ़ी लंबा समय हो गया, तो उतने अंतराल में आपकी चेतना क्या अनुभव कर रही थी, तो वो सुषुप्ति बोला जाता है उसको, कि आपकी बुद्धि भी शांत थी, मन भी शांत था और कोई भी गतिविधि नहीं हो रही थी, तो सुषुप्ति। और तुरीय उसको बोलते हैं जब हम हमारी चेतना आध्यात्मिक स्तर पर डेवलप कर जा, कर जाती है और जो ये तत्व होते हैं आत्मा परमात्मा, इनके आ, साक्षात्कार जब हो जाता है उसको तुरीया बोलते हैं। तो कॉन्शियस सबकॉन्शियस माइंड, ये तो मॉडर्न ये फिलोसफर वगैरह यूज़ करते हैं वेस्टर्न। अगर शास्त्र की दृष्टि से देखा जाए तो ये चार स्तर हैं। यश पूछ रहे हैं how to experience this kaivalya in daily life. Kaivalya daily life में एक्सपीरियंस करने के लिए यश, मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि आप गीता को अपने जीवन में अनुशीलन करना प्रयास करें, साधना आ, साधना शुरू करें, योग शुरू करें। यही मेरा सजेशन रहेगा, क्योंकि हम रिजल्ट्स तो बहुत बड़े बड़े चाहते हैं, जैसे आपने बोला कि डेली एक्सपीरियंस करना चाहते हैं आप, लेकिन इसको एक बार एक बार भी एक्सपीरियंस करने के लिए कई सालों की साधना लगती है। <laughs> आ, राजीव जी पूछ रहे हैं how do you suggest a layman should start study of Bhagavad Gita. मैं बोलूँगा कि आप गीता लाइए, उसको पढ़ना शुरू कीजिए। मैं सजेस्ट करूँगा एक सामान्य व्यक्ति के लिए, आ, ये क्या बोल सकते हैं, इस पारंपरिक उत्तर तो नहीं होगा, पर फिर भी मैं यही सजेस्ट करूँगा एक सामान्य व्यक्ति के लिए वो शुरू करे गीता के चौदहवें अध्याय से। बहुत अनोखा लग रहा होगा आपको ये सब सुनने में, पर चौदहवें अध्याय में क्या बात की गई है, वो बात की गई है जी जिस बारे में कृष्ण बोल रहे हैं ना, भूमिरापो नलो वायु खम मनो बुद्धिरेव च अहंकारम मेति हमें भिन्ना प्रकृतिरष्टजा। जो ये दुनिया हम एक्सपीरियंस कर रहे हैं, आत्मा परमात्मा तो चलो बड़ा प्रोजेक्ट हो गया, एक छोटा छोटा टास्क टू do list में जो हम डाल सकते हैं वो ये है, गीता हमारे संसार को जैसे हम अनुभव कर रहे हैं तीन गुणों से, वो अगर हम पढ़ें, कोई भी व्यक्ति, ले मैन तो आप छोड़ दीजिए, एक अथीस्ट को भी आप पढ़ा दीजिए, वो भी व्यक्ति बोलेगा गीता में पते की बातें हैं। क्योंकि जिस तरीके से मॉडल की गई है रियलिटी, सत्वगुण रजोगुण तमोगुण से, जिस उसका जो प्रभाव हमारे मन पर होता है, उसमें बताया गया है कि हमारा डिटर्मिनेशन कैसे तीन गुणों में हो सकता है, हमारे विचार कैसे तीन गुणों में हो सकते हैं, हमारी खुशी कैसे तीन गुणों में हो सकती है, हमारे त्याग, हमारी तपस्या कैसे तीन गुणों में हो सकती है, सब कुछ बताया हुआ। आपको लगेगा गीता मेरे बारे में बता रही है, अच्छा मैं इस गुण में हूँ, अच्छा वो उस गुण में, अच्छा वो उस गुण में, अच्छा। तो आपको गीता इतनी आधुनिक, इतनी आ, क्या बोल सकते हैं उसको, व्यवहारिक लगेगी उस स्टडी से। तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा चौद चौदहवें अध्याय से शुरू करें। उसके बाद आपकी रुचि योग के बारे में और जानने की होती है तो आप थोड़ा सा बैक ले लें।
दूसरे अध्याय से वापस शुरू कर सकते हैं और भक्ति के बारे में और जानने की रुचि है तो आप सातवें अध्याय से शुरू कर सकते हैं। पहले छह अध्याय गीता के कर्मयोग के बारे में प्रमुख रूप से, बीच के छह भक्ति योग और आखिर के छह ज्ञान योग के ऊपर प्रमुख रूप से। तो फिर जहाँ पर भी आपका मन हो, और हम आपको इनवाइट भी करेंगे, आप चाहें तो हमारे गीता क्वेस्ट पर ये हमारी आ, सेवा रहती है कि आप सबके लिए फ्री गीता कोर्स हम रेगुलर हम हमेशा ऑर्गेनाइज करके रखते हैं। कोई भी आना चाहें आप आ सकते हैं, जिसमें यही सब बातें हम आ, जैसे आप सब इंटरेक्टिव लेवल पर कर रहे हैं वहाँ पर करते हैं, जैसी आपकी इच्छा।
कि हम लोग बचपन से सुनते आ रहे हैं कॉन्शियसनेस के बारे में, चेतना के बारे में, लेकिन ये होता क्या है, मतलब इसको बेसिक लेवल पे डिफाइन कैसे करें, ये आज तक समझ में नहीं आया।
बहुत बहुत धन्यवाद अभिषेक जी आपका। कृष्ण इसका उत्तर देते हैं, इंद्रियभ्य परम मना मनसस्तु परा बुद्धि यो बुद्धे परतस्तु सब। कि इस पूरे संसार में जो जड़ पदार्थ हैं उनसे उनसे हायर है आपकी बॉडी, आपका शरीर, जिसमें इंद्रियां हैं। इंद्रियों से ऊपर आपका मन होता है। इंद्रियों को आप देख सकते हो कि भाई हाथ है, आपकी जिह्वा है, आपकी आंख है, इसको ऐसे भी कर सकते हैं आप ऐसे। तो इंद्रिय, इंद्रिय के ऊपर क्या होता है? मन। जो हम बोल रहे थे क्वालिया, कि भाई आपको एक्सपीरियंस किधर हो रहा है, तो इसको मन बोलते हैं। तो मन के परे क्या होती है? बुद्धि। बुद्धि जो मन को कंट्रोल कर लेती है। जैसे मान लीजिए आप सबको मैं याद दिलाऊं कि सब समोसे के बारे में सोचिए, तो सब समोसे के बारे में सोचेंगे, अच्छा समोसा कैसा लगता है, हम्म समोसा गरम गरम तो अच्छा लगेगा, वैसे इस क्लास के बाद समोसा ही नहीं खा लेते, तो सब सोचना शुरू कर देते हैं। तो डायरेक्शन देने वाली क्या है? बुद्धि। फिर बुद्धि के परे क्या है? सा। यो बुद्धि परतस्तु सा, आप बुद्धि के परे है। तो जो आप ये प्रश्न पूछ रहे हैं, आप जो हैं वो है चेतना, हम जो हैं बेसिकली ये इस तरीके से, जैसे अगर आ, सर्दी आएगी, हम कई सारी लेयर्स डाल लेते हैं अपने ऊपर, है ना। उत्तर भारत में तो विशेष रूप से बहुत ठंड लगती है, तो आप शर्ट पहनेंगे, शर्ट के ऊपर स्वेटर, फिर जैकेट भी डालेंगे, तो सब कुछ आप ही के ऊपर है। तो आप अनुभव कर सकते हो सब चीज़ों को। जैकेट उतरेगी आपको ठंड लगेगी, पर असलियत में ठंड जिसको लग रही है वो शरीर को लग रही है। जैकेट तो उस आपके ऊपर है, जैकेट को कुछ फील नहीं हो रही ठंड गर्म, वो आपके ऊपर है, आपको एक अनुभव दे रही है गर्माई का। उसी रूप से बुद्धि, मन, ये सब चीजें हमें अनुभव दे रही हैं संसार का। चेतना कुछ नहीं है, चेतना आप हैं। और आप कौन है वास्तविकता में? वो वो चीज है जो अभी तक आपने अनुभव नहीं किया। और इसके लिए योगी, महर्षि, ऋषि लोग, जो साधक लोग होते हैं, वो इसीलिए साधना करते हैं कि जो हमारी वास्तविक प्रकृति है, चेतना की जो आत्म साक्षात्कार, अपना जो साक्षात्कार है, उसको समझा जाए कि हम असलियत में क्या है। इसको माया क्यों बोला जाता है इस जगत को, कि हम चेतना के रूप से किसी ऐसी चीज को अनुभव कर रहे हैं जो हमसे थोड़ा अलग है।
जैसे अगर आप कैमरा की व्यू फाइंडर में आंख लगा के उसमें अलग अलग मोड्स चालू कर दें तो आपको दुनिया अलग दृष्टि से दिखेगी, दुनिया है अलग। तो अगर आप उसको अलग रख देंगे तब आपको दुनिया असलियत में जैसी है वैसी दिखेगी। उसी रूप से आप चेतना को अनुभव करना चाहते हैं, आप खुद कैसे हैं, उस चीज को साधना के माध्यम से अनुभव किया जाता है। तो इसको थ्योरी के रूप में तो अभी मैंने आंसर कर दिया, आपको रियलाइज करना है कि आप कौन हैं, मैं कौन हूं, हम सबको साधना करनी पड़ेगी। इसीलिए गीता में सब कुछ दिया हुआ है, साधना मेहनत करनी पड़ेगी, कुछ भी <laughs> गीता भी आसान नहीं है।
सर मेरा ये प्रश्न है कि सर आप बहुत सारे सर मतलब गीता गीता का पब्लिकेशन पढ़ चुके हैं सर, तो मैं मतलब उसको बेस्ट मतलब कर्म योग को हम बेस्ट तरीका से मतलब समझने के लिए कौन सा पब्लिकेशन प्रेफर कर सकते हैं, या यही मेरा क्वेश्चन था।
हम्म। ये टॉपिक था कि कर्मयोग, कर्मयोग में आपकी रुचि बहुत है तो अच्छी, वो अच्छी बात है। तो कर्मयोग को समझने के लिए सबसे पहली बात गीता के श्लोकों से ही बहुत अच्छे रूप से समझा जा सकता है। एक श्लोक जो प्रमुख रूप से कई लोग इसको समझते हैं, गीता का सार ही यही है कि कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्मफल हेतुर्भुर्माते संगस्त्व कर्मणि। इसी श्लोक से आप कर्मयोग को समझ सकते हैं कि कर्मयोग का मतलब क्या होता है कि आप कर्म कीजिए, फल से आसक्त मत रहिए, कर्मण्येवाधिकार, क्योंकि आपका अधिकार सिर्फ कर्म करने के लिए है, फल के ऊपर आपका अधिकार नहीं है कि आप चाहें कि आपके में इतने नंबर आ जाएं पढ़ने के बाद एग्जाम में, वो नहीं होगा, आप पढ़ सकते हैं। माँ फलेषु कदाचना माँ कर्म फल हेतुर भूर, और सिर्फ आप अकेले हेतु नहीं है कर्म को करने के लिए, और भी कई सारे फैक्टर्स हैं कि पूर्व जन्मों के कर्म भी हैं। माते संगस्त्व कर्मणि, तो ये सोचकर कि आप बस कार्य कीजिए, फल की चिंता मत कीजिए, आलसी भी मत हो जाइएगा, कर्म को भी मत छोड़ दीजिएगा। तो बिना आलस के कार्य करना, बिना फल की इच्छा के, और ये जानकर कि फल पर हमारा एब्सोल्यूट कंट्रोल नहीं है, यही कर्मयोग है कि हम अनासक्त होकर कर्म का पालन करें। और ऑब्वियसली ये बहुत डिफिकल्ट होता है, इसीलिए कर्मयोग को बिना साधना के कर पाना बहुत मुश्किल है। तो आपके, आपको के अंदर एक लक्ष्य होना चाहिए कि मुझे आध्यात्मिक प्रगति करनी है, आप आध्यात्मिक विकास करना चाहते हैं, तब कोई व्यक्ति फल की इच्छा नहीं करेगा, वरना फल की इच्छा ऑब्वियस है, कोई ना कोई एम्बिशन की वजह से ही हम कुछ कार्य करते हैं, हेतु के बिना कोई कार्य नहीं किया जाता। मान लीजिए अभी आप ये लेक्चर सुनने आए हैं तो आपके पीछे एक हेतु है, आप किसी वजह से आए हैं, कुछ सुनने के लिए आए हैं, कुछ प्रश्न पूछने के लिए आए हैं। मेरा एक हेतु है कि गीता के बारे में ज्ञान देना है, और इनका भी एक हेतु है कि गीता के बारे में, ट्रेडिशन के बारे में प्रचार करना है। तो हेतु के बिना कोई कार्य नहीं किया जाता। जब वो हेतु हो जाता है कि मुझे आध्यात्मिक विकास के लिए कार्य बस ड्यूटी के रूप में करना है, तब वो कर्मयोग बन जाता है। इसके लिए आपको कोई भी पब्लिक, पब्लिकेशन पर बहुत ज़्यादा डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा पढ़ने वाली बात नहीं है, ये प्रैक्टिस वाली ज़्यादा बात है। जैसे जिम में आपको अगर बॉडी बनानी है तो कितने भी आप वर्कआउट स्ट्रैटेजीज पढ़ लीजिए, कितने भी टेक्निक्स पढ़ लीजिए, अल्टीमेटली आपको जाकर जिम में प्रैक्टिस करना पड़ेगा। तो गीता, कर्मयोग, भक्ति योग, सब चीज़ें, ज़्यादा बात ये होती है प्रैक्टिस की, थोड़ी कम ये होती है थ्योरी की। थ्योरी तो बहुत एक श्लोक में ख़त्म कर दी है कृष्ण ने। तो मैं यही रिक्वेस्ट करूँगा आपसे कि इसको प्रैक्टिस में लाइए, कुछ साधना शुरू कीजिए आप। ये सिर्फ समझने की बात नहीं होती गीता, आप समझने की बात, सम, ये समझने का प्रयास कीजिए कि ये सिर्फ समझने की बात नहीं है। गीता को हमें अपने जीवन में धारणा और प्रैक्टिस करनी पड़ेगी रेगुलर रूप में, योग का पालन करना पड़ेगा, तब जाकर हमारे अंदर ये एबिलिटी आती है कि कर्म को बिना किसी हेतु के भी हम कर पाएँ। तो प्रैक्टिकल थोड़ा बचा हुआ है मुझे लगता है। तो ये मेरा उत्तर रहेगा
शिवम् जी, मेरा सवाल आत्मा के ऊपर है। जैन अध्यायों में या जैन शास्त्रों में अधिकतर आत्मा और शरीर के भेद के ऊपर बहुत चर्चा की जाती है, तो मुझे वो गीता के कंटेक्स्ट में समझना है कि क्या गीता में भी उस पे कुछ टिप्पणी है या उसके बारे में कुछ वर्णन है किसी भी अध्याय में,
कि आत्मा शरीर से कैसे भिन्न है।
कैसे भिन्न है और आत्मा की क्या महत्व, मतलब आत्मा के लिए हम कैसे और का, कार्य कर सकते हैं रादर देन हमारे शरीर के लिए।
आ, ये दो अलग अलग प्रश्न हो गए। ये जानना कि कैसे आत्मा और शरीर में भेद है, ठीक है, वो एक हो गया। फिर आत्मा के लिए कैसे कार्य करना ये अलग है। तो दोनों का उत्तर देते हैं तो गीता के प्रमुख रूप से दूसरे अध्याय में इस बारे में बहुत चर्चा की गई है। जैसे गीता में शुरुआती कृष्ण इससे करते हैं। शुरुआत ही आप सोचिए किस सिचुएशन में अर्जुन थे। अर्जुन रो रहे हैं और परेशान हैं, वो छोड़ देना चाह रहे हैं अपनी ड्यूटी, अपने कर्म को। उस स्थिति में कृष्ण राइट अवे यहीं से शुरू करते हैं। फर्स्ट इंस्ट्रक्शन कि देहिनोस्मिन, कई एक दो श्लोक और आते हैं, देहिनोस्मिन यथा देहे कौमारम यौवनम जरा तथा देहांतर प्राप्त धीरस्तत्र न मुह्यते। पहले वो ये आ, इसका व्याख्या करते हैं कि कैसे आत्मा अलग अलग शरीर की अवस्था से आगे बढ़ रही है। आत्मा वही है, अच्छेद्योयम अदाह्योयम अक्लेद्यो शोष्य एव च नित्य सर्वगता स्थानो अचलोयम सनातना, कि इस आत्मा को किसी भी भौतिक उपकरण से, माध्यम से आप इन्फ्लुएंस नहीं कर सकते, इसको जला नहीं सकते, गीला नहीं कर सकते, इसको सुखा नहीं सकते, कुछ भी नहीं कर सकते। सनातन है, पर इसको शस्त्र से नहीं तोड़ सकते, इसके कुछ भी नहीं कर कर सकते। तो आत्मा और शरीर के बीच में जो भेद है, प्रमुख रूप से दूसरे अध्याय में इसका खूब वर्णन किया गया है। अगर आप सांख्य की दृष्टि से थोड़ा और इसको फिलोसफिकली समझने का प्रयास कर रहे हैं कि कैसे हम अनुभव कर रहे हैं इस दुनिया का जब हम इससे बिल्कुल सेपरेट हैं, तो ये फिर सांख्य का डिस्कशन आ जाता है। सांख्य की व्याख्या गीता में बहुत सूत्रों के रूप में की गई है, आपको और एलेबरेट चर्चा करनी है तो सांख्य के ऊपर आप कुछ बुक्स पढ़ सकते हैं। भागवत पुराण में सांख्य के कई सेक्शंस हैं, पहले स्कंद में भी, दूसरे स्कंद में भी, तीसरे स्कंद में विशेष रूप से, तीसरे स्कंद में विशेष रूप से। और आप सांख्य के ऊपर कुछ बुक्स भी पढ़ सकते हैं, पतंजलि योग सूत्र भी पढ़ सकते हैं। सब चीज़ों में ये व्याख्या है कि कैसे हम इस दुनिया को एक्सपीरियंस कर रहे हैं, क्योंकि ये अपने आप में बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है कि कैसे हमने चश्मा लगाया हुआ है कि हम सब कुछ देख रहे हैं अपने शरीर के माध्यम से, मन बुद्धि अहंकार के माध्यम से। तो ये हो गया। और दूसरा आपका प्रश्न था, तो गीता में तो प्रमुख रूप से दूसरा अध्याय ही आत्मा और शरीर के बारे में, के भेद के बारे में चर्चा कर रहे हैं। और आप देख रेफर कर सकते हैं थोड़ा पंद्रहवा अध्याय और थोड़ा अठारहवा अध्याय भी थोड़ा बहुत, और सत्रहवा अध्याय भी। सब चीज़ें हेल्पफुल है, स्पेशली श्रद्धा के बारे में जब हम चर्चा करते हैं वो भी बहुत हेल्पफुल है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। और आप अगर ये पूछते हैं आत्मा के स्तर पर कैसे कार्य किया जाए, वो सारी फील्ड खुल खुल जाती है योग की, कि आत्मा को कैसे हम योग में के स्तर पर लाएं, कि कैसे आत्म साक्षात्कार के पथ पर आगे बढ़ें। तो योग के लिए आ, गीता में प्राय रूप से जो मेन डिस्कशन गीता में किया गया है वो भक्ति योग के ऊपर है। तो उसकी व्याख्या उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं सातवें अध्याय से लेकर ग्यारह बारहवें अध्याय तक वो भक्ति योग की व्याख्या है। ज्ञान योग उसके बाद है और कर्मयोग उससे पहले। ज़्यादा फेमस भगवत गीता कर्मयोग के रूप से रहती है जनरल लोगों में, पर ये योगों की व्याख्या है। कोई भी आप योग का अनुशीलन करेंगे तो आध्यात्मिक स्तर पर आपको आना ही पड़ेगा और उसी से और आध्यात्मिक स्तर पर आप आगे बढ़ेंगे। तो वो योग योग की पूरी गतिविधियां हो जाती हैं। तो योग में प्रमुख रूप से अगर आपको और भी उत्तर दें हम, तो कुछ प्राइमरी एलिमेंट्स होते हैं योग के। प्राइमरी एलिमेंट्स में आ, साधना के रूप में स्वाध्याय बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि हम अपने शास्त्रों के को रेगुलर लेवल पर स्टडी करें। रेगुलर मतलब डेली बेसिस पर रिकमेंड किया जाता है। कुछ समय हम निकालें, आधा एक घंटा डेली निकालें, इस चीज़ को बार बार समझें कि क्या हमारी स्थिति है, क्या दुनिया की स्थिति है। अक्सर तो लोग आध्यात्मिक जीवन में इतना ही अटक के रह जाते हैं कि कोई अगर हमें बुरा बोल दे, उस चीज़ को कैसे भुलाएं हम, शांति कैसे प्राप्त करें, बस इतने पे ही अटक जाते हैं। पर आगे बढ़ने के लिए बार बार अनुशीलन करना, इस ज्ञान का स्वाध्याय हमें अनुशीलन करना चाहिए। दूसरा, कुछ जप ध्यान इत्यादि हमें शुरू करना चाहिए, हरिनाम वगैरह हमें करना चाहिए रेगुलर लेवल पर। तीसरा मैं बोलूँ तो सत्संग अवश्य करना चाहिए। ये तीन सबसे पोटेंशियल फॉर्म्स हैं योग के। इन तीनों का अनुशीलन करेंगे तो अवश्य ही हमारा, जैसे कृष्ण बोलते हैं, अच्छी रात कि ज़्यादा समय नहीं लगेगा इस प्लेटफॉर्म पर आने के लिए।
मेरा सवाल ये है कि हमारी लाइफ में स्पिरिचुअलिटी की क्या इम्पोर्टेंस है और ये क्यों होनी चाहिए, और सेकंड कि क्या तरीके हो सकते हैं स्पिरिचुअल लाइफ को प्रैक्टिस करने के, मतलब कितने सारे तरीके हैं स्पिरिचुअल लाइफ को प्रैक्टिस
ए, एक मिनट, ए, एक एक करके पूछेंगे तो वो फिर अच्छा रहेगा, ऑडियंस को भी सवाल याद रहेंगे। तो सबसे पहले आपने जो प्रश्न पूछा, स्पिरिचुअल लाइफ की क्या इंपॉर्टेंस होनी चाहिए,
क्यों होती, मतलब हमें क्यों प्रैक्टिस करनी चाहिए?
स्पिरिचुअल लाइफ क्यों इंपॉर्टेंट है?
हाँ, सॉरी सर अगर ऐसे बच्चे वाला सवाल है तो सॉरी।
<laughs> तो बहुत ही अच्छा, नहीं नहीं बच्चों वाला सवाल नहीं है। आपके सवाल को हमारे शास्त्रों में जब भी ऐसा सवाल किया जाता है, जो ऋषि मुनि होते हैं ऐसे सवाल बोल के, शुकदेव गोस्वामी का एक श्लोक है, वो बोलते हैं परीक्षित महाराज को जब वो पूछते हैं कि क्या करना चाहिए जीवन में, सबसे बढ़िया कार्य क्या है, धर्म क्या है सबसे हाईएस्ट, तो शुकदेव गोस्वामी उत्तर बोल उत्तर में प्रश्न के ऊपर सबसे पहले बोलते हैं, वरियानेस्ते प्रश्न कृतो लोक हितम निपा आत्मविद सम्मता पुंसाम श्रोतव्यादि श्रूया परा। कि आपने जो प्रश्न पूछा है वो इतना बढ़िया प्रश्न है कि जो लोग सुनेंगे, इसका उत्तर सुनेंगे, उन सबका भला होगा। तो उसी प्रकार से आपका प्रश्न है, बिल्कुल भी बचकाना नहीं। ये प्रश्न एक्चुअली पूछने चाहिए, बचकाना तो वो प्रश्न होता है जब इस प्रश्न को इग्नोर करके हम बाकी सब चीज़ें एक्सपीरियंस करते हैं। तो स्पिरिचुअल लाइफ की इंपॉर्टेंस क्या है, आप सब सोचिए, हम सब क्या चाहते हैं दुनिया में अल्टीमेटली? हम सब खुश रहना चाहते हैं, इससे ज़्यादा किसी को और कुछ भी नहीं चाहिए। भागवत पुराण में मैत्रेय मुनि मैत्रेय मुनि से विदुर पूछ रहे हैं, हम्म, सुखाय कर्माणि करोति लोको नातत् सुखाम वा उप उपारमम वा विन्देत भूयस तथैव दुखम ततएव युक्तम भगवान वदेन्ना। ये संसार में सब लोग क्या कर रहे हैं, सब लोग सुख के लिए प्रयास कर रहे हैं। सुखाय कर्माणि करोति लोग, सब लोग, हम में से सब लोग, ऐसे हम एक्सेप्शन नहीं है, मैं भी एक्सेप्शन नहीं हूँ, सब लोग खुशी के लिए प्रयास कर रहे हैं। सुखाय कर्माणि करोति लोको नाचत सुखम, लेकिन सब सबको सुख नहीं मिल रहा है। <clears throat> नाचत सुखम वा न उपराम उपारमम वा, दुख की शांति भी कई बार नहीं हो पाती है, दुख को पॉज भी नहीं कर पाते हम। हम सुख के लिए कार्य कर रहे हैं पर दुख पॉज भी नहीं हो पाता है, सुख तो छोड़ दीजिए। मिंदेत भूयस तदेव दुखम, उल्टा पॉज होने के बजाय दुख उल्टा मिल जाता है कई बार जिस प्रकार से हम कार्य करते हैं। तदेव युक्तम, इसके पीछे भाई क्या साइंस है, भगवान मत देना कि आप इसकी व्याख्या कीजिए। तो जो स्पिरिचुअल स्पिरिचुअलिटी है वो बेसिकली आंख खोल के समान है कि संसार में हम भागना शुरू कर देते हैं रैट रेस की तरह, कि बस आंख खुली, ऐसे आंख खुली, सब लोग बोल रहे हैं बेटा इंजीनियर बनेगा, बेटा डॉक्टर बनेगा, बेटा ये बनेगा, बेटा वो बनेगा, और हम सब भी देखते हैं अच्छा क्या बनेगा। और थोड़ा टीवी देखते हैं हम, बचपन में हमसे पूछते हैं टीचर क्या बनोगे, मैं पीएम बनूंगा। <laughs> समझ में भी नहीं आ रहा होता मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं एस्ट्रोनॉट बनूंगा, अच्छा <laughs> ठीक है, बच्चे अच्छे लगते हैं ये सब बोलने पर।
ऐसे ही हमारा बचपन होते होते 20-30 साल ऐसे ही बीत जाते हैं। हम सबके भी कैसे बीत गए, हमने इधर देखा, हमने उधर देखा, पड़ोसी क्या कर रहे हैं, रिश्तेदार क्या कर रहे हैं, हम डॉक्टर बन गए, हम इंजीनियर बन गए, सब कुछ कर क्यों रहे थे? सुख के लिए। पर कई बार आप सब देखेंगे जो क्वालिटी ऑफ हमारी लाइफ है, जो एक्सपीरियंस हम करना चाहते थे, जितन जिसलिए हमने इतनी इन्वेस्टमेंट की, 20 साल पढ़ाई करते हैं प्रैक्टिकली हम कोई भी एक डिग्री तक आने के लेवल पर, पर उसका क्वालिटी ओवरऑल इतना अमेजिंग तो नहीं है। कई बार ऐसा मेरे कॉलेज में तो इनफॉर्मल रूप से आप सब लोगों को के लिए शेयर करना चाहूँगा मैं, मेरे कॉलेज में तो प्राय रूप से ये होता था, जब एग्ज़ाम टाइम होता था तो हमारे कॉलेज में, भारत में है कॉलेज तो भारत जैसा सिनेरियो रहेगा, तो बड़ा कैंपस होता था, तो बीच बीच में कभी कभी कुत्ते भी आ जाते थे। तो कुत्ते देखते थे तो स्पेशली एग्ज़ाम टाइम में जब बहुत मेहनत करनी पड़ती थी, सब लोग आते जाते कुत्तों को देख के ऐसे ही करते थे, वाह क्या बात, इसको कुछ नहीं करना पड़ता है, इसको <laughs> एकदम रिलैक्स, उसकी शक्ल देखकर ही इतना लोगों को लगता था यार कितनी टेंशन हमें लेनी पड़ती है उल्टा। तो स्पिरिचुअल लाइफ की इंपॉर्टेंस क्या है? ये इंपॉर्टेंस है कि ये सबसे बेसिक क्वेश्चन, सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमारे लिए, सुखी कैसे रहना है, उसका आंसर कई बार हमें मिलता नहीं है और फिर हम जिज्ञासा आगे नहीं बढ़ाते कि कैसे मिलना चाहिए वो हैप्पीनेस। और उसी बारे में उसी उसी तरीके से आप देखेंगे सारे शास्त्र शुरू होते हैं। अर्जुन परेशान हो जाता है, क्या करना है क्या करना है, परेशान हो रहा हूं मैं, क्या करूं मैं। कृष्ण आप बताना शुरू किए, यत् श्रेयसा निश्चितन ब्रूहि तन्मे शिष्यस्ते हम शाधिमाम त्वाम प्रपन्नम। अब मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा, मैं फ्रस्ट्रेट हो रहा हूँ, मैं डिप्रेस हो रहा हूँ, कुछ भी नहीं समझ में आ रहा, मैं सब छोड़ रहा हूँ। अब देखो आप मुझे बता दो क्या करना चाहिए, सुख कैसे मिलेगा, शांति कैसे मिलेगी, लॉन्ग टर्म वाली बताइएगा। आप मैं शिष्य बन गया, आप आप शुरू कीजिए बताना, तब गीता शुरू होती है। तो ये सबसे क्लोज हमारा क्वेश्चन है, सब सबका यही क्वेश्चन है, खुशी कैसे प्राप्त करनी है। तो उसका उत्तर है स्पिरिचुअल लाइफ, कि हम जो खुद हैं उस चीज़ को रियलाइज करें सबसे पहले, तभी तो खुश हो पाएंगे। तो इस चीज़ का उत्तर स्पिरिचुअलिटी देती है, इसीलिए वो हमारे लिए ज़रूरी है। क्योंकि जो आप प्रश्न पूछ रहे हैं, जिस लिए प्रश्न पूछ रहे हैं, जिसलिए आप इस प्लेटफॉर्म पर आए हैं, जिसलिए आप सब कुछ करते हैं, जो खाएंगे, जो पिएंगे, जैसे सोते हैं, जैसे जीते हैं, जहाँ पर आपने एडमिशन लिया, सब कुछ एक ही लक्ष्य से है, सुखी रहने के लिए। तो उसका उत्तर कई बार बहुत आराम से फ्री फंड में गीता के द्वारा मिल जाता है हमें। कई बार उसके लिए बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होती।
सर मेरा अगला प्रश्न ये था कि स्पिरिचुअल लाइफ को मतलब प्रैक्टिस करने के लिए मतलब बहुत सारे तरीके होते हैं या फिर कोई स्ट्रेट वे होता है कोई? Thank you.
दोनों ही चीज़ें सही है। <laughs> स्ट्रेट वे भी है और उस स्ट्रेट वे के लिए बहुत सारे पाथ्स भी हैं। तो बेसिकली अर्जुन भी इस उत्तर से कंफ्यूज हो जाता है। कृष्ण को बोलता है देखिए एक चीज़ बताइए आप, आपने कई सारी चीज़ बताई थी, प्लीज़ एक एक ही चीज़ बताइए। कृष्ण बोलता है एक ही चीज़ है, समझने का प्रयास करो।
उस उस लाइन से भी आप इसी पे आ रहे हो, उस लाइन से भी आप इसी पे आ रहे हो। तो बेसिकली अपने हमें अपने आप को आत्म साक्षात्कार के पथ पर लगाना पड़ेगा। उसी एक पथ के अलग अलग तरीके होते हैं। जैसे आपको कहीं जाना है तो उस जगह जगह पर जाने के लिए गूगल मैप्स पे भी कई अलग अलग रास्ते दिखा दिखाए जाते हैं। तो उन रास्तों पर ये भी मेंशन होता है, इस रास्ते पे no tolls, this will take plus thirty minutes, इस रूट की क्या एडवांटेज है। तो उसी रूप से गीता में एडवांटेजेस बताई गई हैं अलग अलग पाथ्स की। स्पेशली भक्ति योग के बारे में बताया जाए तो उसको बहुत प्रैक्टिकल, बहुत सरल और बहुत डायरेक्ट तरीका बताया गया है आध्यात्मिक प्रगति करने के लिए। और गीता में प्राय रूप से इसी को कंक्लूजन बताया गया है कि भक्ति योग योग का पालन किया जाए। स्पेशली हठ योग वगैरह वो ज़्यादा प्रैक्टिकल नहीं रहेंगे हमारी सिचुएशन में। तो आपका दोनों तरीके से मैंने उत्तर दे दिया है।
ज, जैसे कि हम देखते हैं कि दृक दृश्य विवेक में बोला जाता है कि जो नोअर है और जो नोन है, ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं।
हम्म।
तो जैसे कि अगर हम किसी चीज को देख रहे हैं तो हमारे वो चीज नोन है और हमारी आंखें नोअर है। उसके बाद में अगर उसके बारे में सोच रहे हैं तो आंखें नोन है और हमारा माइंड जो है वो नोअर है। और उसके बाद भी हम जाते हैं साक्षी की तरफ, तो साक्षी नोअर बन जाता है और माइंड नोन बन जाता है।
हम्म।
तो ये कॉन्सेप्ट तो मुझे समझ में आ गया, पर उस पे मेरा प्रश्न ऐसा था कि ये जो साक्षी है, जो कहते हैं कि एक ही है, तो वो हम सब में एक है या फिर हर एक के हर एक की साक्षी अलग-अलग है?
हम्म। ये जो आप प्रश्न पूछ रहे हैं बहुत अच्छा प्रश्न है। इस प्रश्न का उत्तर आप मेरे से पूछें, गीता से पूछें, तो क्या हुआ है इस प्रश्न के उत्तर अलग अलग जो हमारे संत थे, स्कॉलर्स थे, उन्होंने अलग अलग दर्शन के माध्यम से दिया गया है। तो ये जो प्रश्न है इसी पर बेसिकली वेदांत जो है वो सब इन सारे डेफिनेशंस को क्लियर करता है। तो क्या होता है वेदांत को लेकर, फिर वेदांत को एक्सप्लेन करते हुए जो हमारे कई आचार्य हैं उन्होंने अलग अलग टिप्पणी दी है। तो उन्होंने किसी ने एक तरीके की टिप्पणी दी है, जैसे अद्वैत टिप्पणी में बताया जाता है कि सब में एक ही दृष्टा है। फिर दूसरी टिप्पणी होती है द्वैत, कुछ होती है द्वैत अद्वैत को कुछ होती है शुद्ध अद्वैत। तो बहुत अलग अलग टिप्पणियां हैं इस चीज़ को लेकर कि साक्षी एक है अनेक है। पर अगर आप सिर्फ गीता के वर्सेस को एज it is उठाएं, उनके जो प्रमुख मीनिंग है, बिना उसको और किसी और स्तर पर लिए, गीता डायरेक्टली हमें क्या बोल रही है, तो प्राय रूप से गीता दो लेवल पर साक्षी की बात कर रही है। इसको हम अलग अलग श्लोकों के माध्यम से भी चर्चा कर सकते हैं। जैसे हमारे बारे में गीता में क्या बताया गया है, अपरयम इतस्तु अन्यम प्रकृति विद्धि में पराम, हमें प्रकृति बताया गया है, परा प्रकृति। दूसरे श्लोक में क्या बताया गया है? ममई वांशो जीव लोके, हम अंश हैं, जीव हैं। तेरहवें अध्याय में स्पेशली आपके इस प्रश्न का बहुत अच्छे से उत्तर मिलता है। क्षेत्रज्ञ, क्षेत्र क्षेत्रज्ञ और ज्ञानम यत्तद ज्ञानम मतम मम। जब क्षेत्र मतलब ये जो नॉलेज है या फील्ड है और जो नोअर है, क्षेत्रज्ञ नोअर, उसके बारे में चर्चा हो रही है, तो दो साक्ष्यों के बारे में बताया जा रहा है। क्षेत्रज्ञ पहले तो हम ही हैं, आत्मा, तो हम अपने बॉडी को एक्सपीरियंस किया गया। पर गीता में फिर एक श्लोक में यह शुरू होता है, क्षेत्रज्ञं चापि मां विद्धि सर्वक्षेत्रेषु भारत क्षेत्र क्षेत्रज्ञोर्ज्ञानम यत्तद् ज्ञानम मतम मम। तो कृष्ण बोल रहे हैं एक क्षेत्रज्ञ है वो अपने शरीर के बारे में जानता है, दूसरा क्षेत्रज्ञ एक और है, क्षेत्रज्ञम चा अपि, अपि शब्द बहुत गहरा है कि वो सब क्षेत्रों के बारे में जाना जानते हैं। तो कई टिप्पणी, कई जो दर्शन है वो इसी चीज को हाईलाइट कर रहे हैं कि गीता डायरेक्टली बता रहा है कि दो आ, दो दृष्टा हैं, एक हम है आत्मा, एक है परमात्मा। तो इसमें मतों में भेद रहता है, कुछ दर्शन बोलते हैं एक ही साक्षी है, पर मैं पर्सनली इन्हीं दर्शनों को ज़्यादा विश्वास करता हूँ कि ये डायरेक्ट भगवत गीता के मीनिंग से क्लोज है और उसके साथ साथ ये व्यवहारिक रूप पे भी सत्य हैं। जैसे अभी मुझे जो एक्सपीरियंस हो रहा है, मैं उसी चीज़ को एक्सपीरियंस कर रहा हूँ जो मुझे मेरे शरीर में हो रहा है, मेरे मन में हो रहा है। मुझे कुछ भी आइडिया नहीं है कि आप में से कौन व्यक्ति क्या एक्सपीरियंस कर रहा है, किसको वो बहुत अच्छा लग रहा है, किसी को बोरिंग लग रहा है, किसी को क्या याद आ रहा है, किसी को भूख लग रही है, मुझे कुछ भी नहीं पता। पर गीता का ये श्लोक है क्षेत्रज्ञम चापि माम विद्धि सर्व क्षेत्रेषु भारत, कि एक क्षेत्रज्ञ है जो सारे शरीरों के बारे में जानता है, सब के बारे में जानता है। तो ये तो डेफिनेटली ट्रू है, मैं दूसरों के शरीर के बारे में नहीं जानता, मैं आप में से किसी के बारे में भी नहीं जानता। तो डायरेक्ट अंडरस्टैंडिंग से भी, गीता के डायरेक्ट मीनिंग से भी जो ये दर्शन है कि भेद अभेद, स्पेशली कि दृष्टा दो हैं, एक हम हैं, एक परमात्मा है, ईश्वर, वो ज़्यादा मैं फेवर करता हूँ पर्सनली। और गीता के श्लोकों में भी प्राय रूप से जो डायरेक्ट मीनिंग है वो यही निकल के आता है। और मैं ये भी बताऊंगा कि इसके भिन्न भी कुछ दार्शनिक लोग हैं जो इसके भिन्न भी कुछ विचार रखते हैं। धन्यवाद।
सर मेरा ये क्वेश्चन है कि जो नेगेटिविटी है उसको हम अपनी सबकॉन्शियसनेस पे हावी होने से कैसे रोकें?
अर्जुन का ये प्रश्न है कि ये जो तीन गुण हैं जिनसे ये सारी परेशानी होती है, किम किम आचारा कथम चेतांस तीन गुणान अतिवर्तते। चौदहवें अध्याय में अर्जुन पूछते हैं कि भैया अर्जुन आप मुझे ये, कृष्ण आप मुझे ये बताइए कि क्या लक्षण होते हैं उस व्यक्ति के जो इन सब चीज़ों के परे आ गया, जिस पे कुछ फ़र्क ही नहीं पता पड़ेगा। तो कृष्ण बताना शुरू करते हैं और फिर ये भी अर्जुन पूछते हैं उन उनके बियॉन्ड जाने का क्या तरीका है। तो कृष्ण बताना शुरू करते हैं कि क्या लक्षण है ऐसे व्यक्ति के जो तीन गुणों के परे हैं। निर्मान मोह जित संग दोष अध्यात्म नित्या विनिवृत्त काम द्वंद्वैर्विमुक्ता सुख दुख संगेर गच्छन्ति मूढ़ा पदम अव्ययम तत्। ये हालांकि दूसरे कॉन्टेक्स्ट से मैंने उठाया है, चौदहवें अध्याय में ये यही चीज़ को अलग अलग श्लोकों से बताया गया। सुख दुख के परे, मान अपमान के परे, लाभ हानि के परे और मित्र और शत्रु के परे। मतलब आपका कोई बेस्ट फ्रेंड है, ये मेरा बेस्ट फ्रेंड है और ये ये मेरे से बिल्कुल हेटरेट रखता है। एक पदार्थ के स्तर पर आपको समान समभाव रखना कि चलो आपके एक हाथ में सोना है, एक हाथ में आपके आ, ये है कुछ भी, और लेट से कुछ पत्थर है, या फिर लेट से एक हाथ में आपके आईफोन है और दूसरा है हाथ में आपके सचमुच का एप्पल है खाने वाला, एक एप्पल दूसरा एप्पल, समभाव रख पाना दोनों एप्पल्स के प्रति, ये एक स्तर पर फिर भी चलेगा। सबसे डिफिकल्ट होता है जब व्यक्तियों के बीच में आप समभाव रखने का चैलेंज आए, और जो द्वंद्व के परे जाने का जो गीता में तरीका बताया गया उसमें ये बताया गया है कि द्वंद्व के परे जब व्यक्ति जाता है तो इसके परे चले जाता है वो। कोई व्यक्ति उससे ईर्ष्या रखता है, कोई व्यक्ति उसका मित्र है, दोनों के प्रति समभाव। तो ये बताया गया है, ये है जो व्यक्ति इन तीन गुणों के परे चला गया। तो विधि क्या है जाने की, ये तो चलो चला गया, अभी हम क्या, अब विधि समझने का प्रयास कीजिए। विधि इन तीन गुणों के पार जाने की ये नहीं है कि आप दुश्मन से भी सेम व्यवहार करो और दोस्त से भी सेम व्यवहार करो, इस प्रकार से आप नहीं जा पाएंगे इन तीन तीन गुणों के पार। प्रैक्टिकली मतलब इस तरीके से आप दोस्त दुश्मन की बातों को इग्नोर नहीं कर पाएंगे। जो विधि है इसकी, वो इन सब चीज़ों को ट्राई करना है हमें इग्नोर करने का, पर मेन विधि कृष्ण इस कॉन्टेक्स्ट में जब स्पेशली बात हो रही है, हम्म माम चायो अव्यभिचारेण भक्ति योगेन सेवते स गुणान समतीत्यैतान ब्रह्म भूयाय कल्पते। ब्रह्म की स्थिति पे आने के लिए, एक स्पिरिचुअल प्लेटफॉर्म पे आने के लिए व्यक्ति को भक्ति योग का अभ्यास करना चाहिए बहुत सीरियसली और बहुत सिंसियरली। उस श्लोक में भक्ति योग को स्पेशली हाईलाइट किया गया कि जो व्यक्ति मेरी शरण लेगा, माम चायो अव्यभिचारेण भक्ति योगेन सेवते। तो भक्ति योग का पालन, भक्ति योग में मेन मेन विधियां मैंने पहले भी बताई थी, तो आप हरिनाम करना, गीता, भागवत इत्यादि का श्रवण, पठन पाठन करना, ये सब रहता है। तो इन सब के पार जाने के लिए इन सब साधना बेसिकली करनी चाहिए हमको।
अ, प्रभु जी मेरा अ, प्रश्न ये है कि जैसे अ, मतलब कृष्ण अ, अर्जुन अ, वहाँ पर कंफ्यूज हो गए थे और फिर कृष्ण जी ने बताया कि तुम धर्म के लिए लड़ा- मतलब धर्म की, की इस- मतलब धर्म के लिए तुम युद्ध लड़ो। और तो ऐसे ही ह- मतलब अ- अपने जीवन में जैसे हम हैं, मैं स्टूडेंट हूँ, तो हमारे आता है कि चैलेंज, मतलब ऐसा होता है कि करियर के लिए वो होती है परेशानी, अ, और हम उसमें चुनाव नहीं कर पाते। और मतलब कि अ, या तो हम किसी सोचते हैं कि भाई इंटरेस्ट है हमारा तो चलो ये काम कर लेते हैं, उसमें ना तो हंड्रेड परसेंट दे पाते हैं, और फिर उसमें अ, मतलब मोटिवेशन चाहिए होता है, पचास तरह की वीडियो देखते हैं और फिर काम हो नहीं पाता, और वो ना ही धर्म का काम होता है भाई कर रहे हैं मतलब या सैलरी के चक्कर में कर रहे हैं या मतलब बाकी फैक्टर्स होते हैं ना, मतलब कहते हैं ना जैसे अर्जुन को कहा है कि भाई धर्म के लिए तुम अ, क- कार्य करो और कर्मयोग का कहा गया है। तो अब ऐसे चुनाव हम कैसे करें कि भाई हमें मतलब हंड्रेड परसेंट दे सकें और वो धर्म का कार्य भी हो।
देखिए, जो हमारे संस्कृति को जो हानि हुई है ना, इतने जनरेशन्स, इतने प्रैक्टिकली हजारों साल हो गए अब तो उस पर जो आघात हुआ है, तो जो सिस्टम्स हमारे हाथ में अब नहीं रहे हैं, उनका ये सब प्रभाव है। तो ये सब बहुत बड़े बड़े प्रश्न हैं, उनके लिए बहुत बड़े बड़े इंस्टीट्यूशंस, उन सब के लिए बहुत बड़े बड़े ग्रंथ। एक एक चीज़ जो हम पूछ रहे हैं ना कि मन पे कंट्रोल, कैरियर कौन सा चूज़ करना है, धर्म का कैसे पालन करना है, एक एक चीज़ के लिए इतने बॉडीज़ होती थी नॉलेज की, इतने शास्त्र होते थे, इतने गुरु होते थे, अलग परंपराएं होती थी। क्या बताएं आप, आज के समाज, आज की स्थिति हमारी यही है कि हमारे पास इतनी सारी नॉलेज हमारी लॉस हो गई है। पर अच्छी बात यह है कि भगवद गीता में बोला गया है कि कुछ आचार्य बोलते हैं गीता के उपलक्ष्य में कि एकम शास्त्रम देवकी पुत्र गीतम, कि आपके पास कई सारे शास्त्र की एक्सेस नहीं है, एक्सेस है भी तो आप पढ़ नहीं सकते, फिर भी आप गीता के माध्यम से प्राय रूप से सारे हमारे तो इतने सारे प्रश्न जो आपके थे उन सबका फिलहाल यही उत्तर है कि धीरे धीरे हमें आत्म साक्षात्कार के माध्यम से, गीता के माध्यम से अपने बारे में थोड़ा समझना पड़ेगा। इतना आसान नहीं है, इसीलिए ज़रूरी है कि अपने बारे में थोड़ा समझें हम। इस शरीर के बारे में, आत्मा के बारे में तो छोड़ दीजिए, आत्म साक्षात्कार के बारे में पहले इस मन बुद्धि अहंकार के बारे में हम समझ लें कि हमारा जो साइकोफिजिकल नेचर है वो है कैसा, तीन गुणों में हम कौन से गुण में हैं प्राय रूप से, किस प्रकार के रोल्स हम अपने जीवन में उठाएं तो हम कुछ उनको निभा पाएंगे, किस प्रकार के रोल्स हमारे लिए बहुत डिफिकल्ट रहेंगे।
तो गीता के माध्यम से ही व्यवहारिक रूप से फिर भी हम इस चीज़ को अनुशीलन कर सकते हैं। तो अभी के लिए तो इसका कोई भी शॉर्टकट आंसर नहीं है। आप शॉर्टकट आंसर चाहते हैं तो बेटर आ, कुछ काउंसलर्स वगैरह, कैरियर काउंसलर्स वगैरह को अप्रोच करें, वो ज़्यादा अच्छा रहेगा। आप खुद के माध्यम से समझना चाहते हैं आपके लिए क्या सूटेबल रहेगा, कैसे आप धर्म के कार्य में भी लगना चाहते हैं, तो गीता को और अच्छे रूप से इसका अनुशीलन कीजिए, अपने बारे में भी समझिए, फिर योग का भी पालन अपने कार्यस्थली के साथ साथ करते रहिए। तो धीरे धीरे करके आपके जितने भी प्रश्न हैं उनका उत्तर आपको मिलेगा।
जी, अ, मेरा आपसे ये प्रश्न था कि अ, जो हिंदू अ, जो भी हम कहते हैं फिलोसफी है या तत्व ज्ञान है, वो आजकल प्रैक्टिकल क्यों नहीं लगता है लोगों को? मतलब काफी बार हम जब जाते हैं स्कूल में या फिर कॉलेजेस में, अगर प्राणायाम की बात करें तो वो उन्हें प्रैक्टिकल नहीं लगता है, बट उसी का ऑल्टरनेटिव ढूंढ लेते हैं जो कि कोहेरेंस ब्रीदिंग है, जो अभी वेस्ट में काफी चल रहा है, तो वो एक्सेप्ट हो जाता है। पर जो हमारी संस्कृति है या फिर उसकी जो भी सारी चीजें हैं वो प्रैक्टिकल क्यों नहीं लगती है, या फिर वो लोग आत्मसात क्यों नहीं करना चाहते?
बहुत अच्छा प्रश्न है और बहुत रिलेवेंट प्रश्न और इसका उत्तर होने वाला है। क्यों प्रैक्टिकल नहीं लगता है, आप समझने का प्रयास कीजिए। ये गीता का प्रश्न नहीं है, ये एमबीए का प्रश्न है। <laughs> आप देखिए ज़्यादातर लोग समय कहाँ पर बिता रहे हैं। हम अभी संगम टॉक्स पर ये चर्चा चल रही है, डेढ़ दो घंटा मैक्सिमम, इससे ज़्यादा नहीं होगा। हम अपने कॉलेज में समय बिताते हैं चार पाँच घंटे, इफ़ेक्टिव रूप से देखा है तो थोड़ा कम ही रहेगा। किसी और आ, किसी व्यक्ति के साथ समय बिताते हैं, दिन का अगर काउंट करें एक डेढ़ घंटा, दो घंटा ज़्यादा से ज़्यादा। हम अपने फ़ोन पे समय बिताते हैं, लैपटॉप पे, जो सॉफ्ट मतलब ये होते हैं हमारा, इसमें पाँच छः घंटा बिताते हैं। एवरेज रूप से पाँच घंटा चल रहा है स्क्रीन टाइम लोगों का। तो इतने स्क्रीन टाइम में मैक्सिमम जो हम एक्सपोज होते हैं जिस इंफॉर्मेशन के, वो इंफॉर्मेशन वो है जो इंडस्ट्रियलाइज्ड ऑब्जेक्टिव से आगे बढ़ाई जा रही है, प्रॉफिट के माध्यम से आगे बढ़ाई जा रही है। सिंपल सी बात। एड्स कौन से दिखते हैं आपको, कौन सा चैनल ज़्यादा चल रहा है, सब कुछ पैसे पैसे का खेल है। तो जिस चीज़ में ज़्यादा पैसे लगाए जाते हैं उसका ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट होता है, उस चीज़ के प्रति हम ज़्यादा एक्सपोज होते हैं। आप सुबह से अभी तक थोड़ा सोचिएगा इस चर्चा के बाद, कितने आपने एड्स देखे, उन एड्स में से कितने एड्स गीता से रिलेटेड थे, उनमें से कितने ऐड हमारे संस्कृति से रिलेटेड थे, कितने एड्स थे कि आज ही आप गीता को पढ़ना शुरू कीजिए, आप गीता को पढ़ने के बाद आप सुखी रहेंगे, आप शांत रहेंगे, आप योग का पालन कीजिए, आप इस योग का पालन कीजिए, इसमें ये फीचर्स हैं, आप इस योग का पालन कीजिए, इसमें ये फीचर्स हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है। क्यों नहीं है कुछ भी? क्योंकि इसको कौन कंपनी आगे बढ़ाएगी? किसी को पैसा थोड़ी मिल रहा है इसमें। तो कुछ फाउंडेशंस हैं जो सेल्फलेसली वर्क कर रहे हैं इसमें आगे बढ़ने के लिए। उसमें बहुत बड़ा क्वेश्चन होता है फंड्स का उनको आगे बढ़ाने के लिए, आप सब समझते होंगे इस बात को। तो ये सब चीज़ें प्रैक्टिकल सिंपल एक रीज़न से नहीं लगती कि लोग इस बारे में एक्सपोज नहीं होते। सिंपल ये एमबीए टेक्निक्स हैं कि जिस चीज़ का जितना एडवर्टाइजमेंट होता है वो उतना बिकती है, जो चीज़ जितना बिकेगी उतना पैसा आएगा, जिनके पास ज़्यादा पैसा है इसीलिए वो ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट कर पाते हैं, और जितनी मार्जिन रहती है प्रोडक्ट में, प्रोडक्ट की कॉस्ट में और उसके सेलिंग कॉस्ट में, जितना हम उस व्यक्ति से ले रहे हैं उतना प्रॉफिट होगा। तो हम तो जैसे आप सबके लिए जो ऑर्गेनाइज़ की जा रही हैं डिस्कशंस या फिर हमारे प्लेटफॉर्म पे गीता फ्री है, गीता का ज्ञान फ्री है, हमें क्या मिलेगा? वो कुछ भी नहीं मिलेगा, फ्री है तो। तो अब पैसा कितना रहेगा? लिमिटेड रहेगा। अब पैसा बनाने के लिए, पैसे से एडवर्टाइजमेंट करने के लिए फिर हम लोगों से कितना रुपए मांगे? गीता के लिए कोई भी रुपया नहीं देना चाहेगा। तो ये साइकिल सी बन गई है कि गीता के लिए लोग रुपया नहीं निकालेंगे, रुपया है नहीं तो आप गीता का एडवर्टाइज भी नहीं कर सकते, लोग एक्सपोज भी नहीं होंगे तो गीता प्रैक्टिकल नहीं लगेगी। तो एक साइकिल की तरह बहुत समय से चल रहा है ये। प्राय रूप से ये शुरू हुआ था ब्रिटिश टाइम से, और जिस रूप से हमें इंडिपेंडेंस के बाद जो डायरेक्शन रही हमारे देश की, उनमें बहुत बड़े बड़े फॉल्ट्स रही कि हमने एक इंडस्ट्रियलाइजेशन वाला जो पाथ सिलेक्ट कर लिया है, रैदर देन जो हमारा वर्णाश्रम, वो अलग ही बहुत विशाल टॉपिक है, पर basically simple living high thinking वाला जो लाइफस्टाइल नहीं चूज़ किया, उस वजह से क्या हो गया है कि जो कॉर्पोरेट्स होते हैं वही ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट करते हैं और वो अपने प्रोडक्ट्स का एडवर्टाइजमेंट करते हैं। तो कभी भी ये सब चीज़ें हमें प्रैक्टिकल नहीं लगेंगी। हमारे मन में जो इच्छाएँ होंगी वही स्मार्टफोन्स, नए मॉडल का स्मार्टफोन क्या चल रहा है, उसमें क्या फीचर चल रही है, नया कैमरा क्या है, नया गैजेट क्या है, नए कपड़े क्या हैं, इन सब चीज़ों की इच्छा ही चलेंगी। तो ये सब जो आपका प्रश्न है वो ज़्यादा एमबीए से रिलेटेड है, इसमें रुचिकर चर्चा की जा सकती है पर किसी और दृष्टिकोण से। तो गीता में इसका उत्तर अगर मैं गीता से दो तो दो दशमलव बासठ श्लोक है। ध्यायतो विषयान पुंसा संगस्तेषुपजायते संगात संजायते कामा कामात क्रोधो भी जायते। कि जिस चीज़ का आप ध्यान करेंगे, जो चीज़ आपके थॉट में आएगी, ध्यायतो विषयान, जो विषय आपके ध्यान में आएगा, संगस्तेषुपजायते, वो चीज़ से आप रिलेशनशिप फील करेंगे, उस चीज़ के बारे में इच्छाएं आएंगी आपके मन में। तो जितने भी इच्छाएं रहती हैं लोगों के मन में, जो भी चीज़ प्रैक्टिकल लगती है, जो भी डिज़ायरेबल चीज़ें हैं, वो वही हैं जो चीज़ ध्यान में आती है। ध्यान में कौन सी चीज़ें हैं जो एडवर्टाइजमेंट चल रहे हैं, एडवर्टाइजमेंट सारे प्रोडक्ट्स के लिए हैं जो इंडस्ट्रियलाइजेशन इकोनॉमी के को सपोर्ट कर रहे हैं। बस इतनी सी बात है। एमबीए का क्वेश्चन है, गीता से भी उत्तर दिया जा सकता है हालांकि उसका, क्योंकि गीता हर टॉपिक को टच कर लेगी।
कभी कभी ऐसे स्वप्न आते हैं जो अनुभव से परे होते हैं, वो कैसे होता है? गीता में इसके लिए क्या बताया गया है?
गीता में बनाया बताया गया है कि हमारा, हम सनातन हैं और इस संसार में भी हमारी बहुत लंबी जर्नी हो चुकी है कि बहुनीन में जब ऐसा सही एक प्रश्न अर्जुन कृष्ण से करते हैं तो कृष्ण उत्तर देते हैं, बहुनी में व्यतीतानि जन्मानि तव च अर्जुना, कि बहुत बहुत जन्म मेरे और आपके भी हो चुके हैं। मैं तो सब कुछ जानता हूँ, कृष्ण वो बोल रहे हैं, तो हम तो नहीं जानते ऑफ कोर्स। तो हमारे बहुत बहुत सारे अनुभव हो चुके हैं। तो मन क्या करता है, पिछले के जन्मों के अनुभव को भी कई बार हो सकता है वो दिखा रहा हूँ, या फिर दो अनुभवों को कंबाइन भी कर देता है। तो मन में ये सारे पॉसिबिलिटीज चलती हैं। जैसे मैं आपको बोलूँ, इमेजिन कीजिए एक घोड़ा उड़ रहा है, तो आप फटाफट इमेजिन कर लेंगे घोड़ा उड़ रहा है। इमेजिनेशन है ये, हमारा मन है। हमने उड़ती हुई चीज़ें देखी, हमने घोड़ा देखा है, घोड़ा को उड़ा देंगे हम, घोड़ा उड़ता नहीं है। तो ज़रूरी नहीं है हमें इमेजिनेशन, हमारे मन में वही चीज़ें रहेंगी जो रियलिटी है। मन इमेजिनेशन के लिए केपेबल है, ये इसकी एक एबिलिटी है। तो इसीलिए मन में कई बार ऐसी चीज़ें हो सकती हैं जो अनुभव ना भी की हों, क्योंकि हम अनुभव प्रोड्यूस भी कर सकते हैं।
जिस हिसाब से हम लोग मतलब हम मेरा बचपन का जो गुजारा है वहाँ पे धर्म का अ, हिंदू फैमिली से हूँ, फॉलो करते हैं, मगर कुछ भी नहीं पता हम लोगों को, ना कोई बताने वाला था। मगर ये चीज अभी जाके मेरा रियलाइज हुआ है कि मगर यही चीज मैं आगे जाके अपने बाद वाला जनरेशन, अब मेरा बच्ची है तो वो उन लोगों को अ, उस हिसाब से देखने अ, उनको देने के लिए अपना सनातन धर्म के हिसाब से ये सब चीज बताने के लिए, तो हमारे लिए क्या सजेशन रहेगा आपके हिसाब से?
ऐस आपके प्रश्न पर मुझे जी।
गीता को हाँ, भगवत गीता ये सारे चीज मतलब इनको मेन चीज सबसे बड़ा संस्कृत, संस्कृत भी पढ़ना है या कुछ जो भी चीज सब समझना है, ये सारा चीज।
हम्म, जो मेरा पिछला उत्तर था उसी को अगर हम कंटिन्यू करें, ऐसे प्रश्नों के उत्तर में कई बार समझ नहीं आता, हंसे या शोक करें। भारत में ही ये स्थिति आ गई है कि भारत में हिंदू बस वो लोग बचे हैं जो मुस्लिम नहीं हैं, जो सिख नहीं हैं, जो क्रिश्चियन नहीं हैं, बस वही हिंदू बचे हैं। खुद की हिंदू प्रैक्टिसेस, खुद की सनातन प्रैक्टिसेस, धार्मिक प्रैक्टिसेस का लेवल बहुत दुखद रूप से बहुत लो हो गया है, ज़ीरो ही हो गया है प्राय रूप से। तो कुछ भी प्रैक्टिस लोग नहीं कर रहे हैं। बड़ा दुखद बात है कि प्राय रूप से हम, मेरी जनरेशन में तो लोगों ने गीता का एक श्लोक भी खोल के नहीं पढ़ा होता। गीता से टीवी पर जो श्लोक सुने होते हैं वही कुछ याद होते हैं। तो बहुत दुखद परिस्थिति है। और इसी से रिलेटेड, क्योंकि इनफॉर्मल ये चर्चा हो रही है, इस इससे रिलेटेड हमने जस्ट एक लास्ट में एक चर्चा भी की थी अपने प्लेटफॉर्म पे भी कि आखिरी बैटल है हमारे लिए। फ्रैंकली स्पीकिंग यही आखिरी आखिरी हमारे कुछ अटेम्प्ट्स हैं अपने कल्चर को, अपने धार्मिक प्रैक्टिसेस को बचाने के लिए। बस ये एक जनरेशन, सिर्फ एक जनरेशन, फ्रैंकली स्पीकिंग हमने कुछ देखा है, कुछ जाना है, कुछ लोग हैं, इक्का दुक्का लोग जो बचे हुए हैं, बाकी हमारी जनरेशन खुद कुछ प्रैक्टिस नहीं कर रही है प्राय रूप से। जो हम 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 हमारी जनरेशन थी उन्होंने कुछ देखा हुआ है कि अच्छा पेरेंट्स टेंपल में जाते थे, वो ये करते थे, वो तिलक लगाते थे, ठीक है, हमने देखा होता है, तो हमें पता था एटलीस्ट क्या मतलब होता है एक धार्मिक इंसान होने का। अब हमें पता था, हम कर कुछ नहीं रहे। हमारे से नेक्स्ट जनरेशन को हम तो कुछ करते हुए नहीं दिखेंगे, उन्हें कुछ पता भी नहीं चलने वाला। हम ये तो नहीं बताएंगे दादी ऐसे करती थी, दादा ऐसे करते थे। तो प्राय रूप से ये लास्ट ही हमारी जनरेशन है जिसमें एक मास लेवल पर हम देखें हिंदू कल्चर को, कुछ जो सनातन धर्म, जो धार्मिक कल्चर है उसको प्रिजर्व किया जा सकता है। तो इसमें जिम्मेदारी तो देखिए सिर्फ आपको अपनी पुत्री की नहीं, बच्चों की ही नहीं, आपको खुद भी उठानी पड़ेगी, आपको खुद भी मेहनत करनी पड़ेगी। ये मेहनत का विषय है जिसमें बहुत आसानी से नहीं, जितना हम इन्वेस्टमेंट करते हैं, आप खुद सोचिए, जितना आप कंसर्न लेते हैं अच्छी शिक्षा के लिए अपने बच्चों की, जितना इन्वेस्ट कर सकते हैं हम। आ, मैं फ्रैंकली जानता हूँ, जब एंट्रेंस क्रैक करनी पड़ती है, कई लाखों रुपए की एंट्रेंस कोचिंग्स लेते हैं एक एक साल, दो दो साल की पढ़ाई के लिए। फिर कॉलेज अपने आप में इतना लक्ष्मी धन लेते हैं। इतनी धनराशि का कितना परसेंटेज हम रेडी हैं उसको धार्मिक शिक्षा दिलवाने के लिए। धार्मिक रूप से तो कोई व्यक्ति धन मांगने लग जाए कि ये शिक्षा देंगे, उसको बोलने लगते हैं ये तो लोभी है। <laughs> धार्मिक लोगों लोग लोभ ही नहीं होना चाहिए। तो जो भी परिस्थिति है, हमें सबसे पहले अपने आप को थोड़ा और प्रिपेयर करना चाहिए कि इस दिशा में हम धन से, तन से, मन से, समय के रूप से थोड़ा इन्वेस्टमेंट दें। तो प्राय रूप से हमें खुद भी मेहनत करनी चाहिए, अपने जिन भी जो सगे संबंधी जो भी लोग हैं उन उनको भी हमें लगाना चाहिए। हमने तो इस चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए, जैसे आपका इनिशिएटिव जो संगम टॉक्स का इनिशिएटिव है, उन्होंने बहुत अच्छी कार्य कर रखे हैं, स्पेशली एकेडमिक लेवल पर एकेडमिया को लेकर एक सेट कर दे रहे हैं वो कि ये भी हमारा एक पैराडाइम है, आइडियोलॉजी है। वो बहुत अच्छा कार्य है। हमने इस पूरे कार्य में हमने जो रोल स्वीकार किया है वो ये स्वीकार किया है कि हम गीता के एजुकेशन, व्यवहारिक, धार्मिक, आध्यात्मिक हर लेवल पे उसको प्रोवाइड करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट, और खूब लोगों को फैसिलिटेट करेंगे उनको, जैसे जूम कॉल पर ये हो रहा है तो अलग अलग माध्यम से उनको एनकरेज करेंगे और खूब अच्छे से हम मदद कर रहे हैं उनकी कि वो गीता का अनुशीलन करें, साधना शुरू करें अपने जीवन में, <clears throat> अच्छा चरित्र डेवलप करें। तो ये हमने शुरू किया है और अलग अलग माध्यम से हम उन्हें संस्कृति के पास ले जाते हैं। तो इस सवाल का उत्तर ये सबसे पहले रहेगा कि आपको सीरियसली वर्क करना पड़ेगा खुद भी। गीता में आता है, यद यद आचरति श्रेष्ठस तत् तद एवेतरो जना स यद प्रमाणम कुरुते लोकस्तदनुवर्तते। कि आप जैसा कार्य करेंगे वैसे ही जो व्यक्ति आपको सीरियसली लेते हैं वैसा वो कार्य करना शुरू कर देंगे।
सा यत प्रमाणम कुरुते, जैसा वो करेंगे वैसे वो करेंगे। तो सबसे पहली जिम्मेदारी जब हम किसी और को चेंज करना चाहते हैं, सबसे पहली जिम्मेदारी अच्छी नहीं लगती, हमारे ऊपर ही आती है कि हम कितना अपने रूप, अपने आप से धार्मिक हैं, हमारा चरित्र, हमारा दिनचर्या, हमारी साधना, कितना हम गीता पढ़ते हैं। तो सबसे पहले अपने आप को चेंज कर, करना पड़ेगा। प्राय रूप से भारतवर्ष में ये अभी समस्या चल रही है कि पेरेंटिंग कैसे की जाए। बच्चे भाग भाग कर पाश्चात्य संस्कृति के पीछे भाग रहे हैं। पेरेंट्स कितना भी समझाते रह जाएं, ऐसे कपड़े नहीं पहनने, ऐसे व्यवहार नहीं करना है, ऐसी बातचीत नहीं करनी, कौन सुनेगा। इसमें एक बहुत बड़ा प्रश्न ये भी आता है कि पेरेंट्स को खुद जो वो आदर्श दे रहे हैं वो किस स्तर का है। अगर एक धार्मिक स्तर का दे रहे हैं तब बोलने की स्थिति आनी चाहिए, क्योंकि आचरण जो श्रेष्ठ, जिस व्यक्ति को रोल मॉडल के रूप में, रोल मॉडल आपका इन्फ्लुएंस है किसी के जीवन में, तो उतना ही इन्फ्लुएंस रहेगा, सबसे ज़्यादा उसका इम्पैक्ट तब पड़ेगा जब आप अपने जीवन में उस चीज़ का अनुशीलन कर रहे हैं। तो जिम्मेदारी आप पर भी पड़ेगी श्रीनिवास जी। इसीलिए हमें, हम सबको ये समझना चाहिए कि जो हमारे प्रयास हैं हम अपनी संस्कृति को रिवाइव करने के लिए, सबसे बड़ा प्रयास हमें अपने जीवन में उस संस्कृति को अप्लाई करने के लिए होना चाहिए, क्योंकि लोग हमसे सुनना नहीं चाहते, हमें देखना चाहते हैं कि व्यक्ति कर क्या रहा है, उसका चरित्र कैसा है, वो व्यवहार कैसे करता है, तब वो व्यक्ति कुछ सुनने के लिए रेडी होते हैं। किसी व्यक्ति को ज़्यादा असलियत में फ्रैंकली स्पीकिंग लोग कल्चर को इसलिए नहीं छोड़ते क्योंकि उनको ज़्यादा लॉजिकल लग रहा है कोई और कल्चर। क्या लॉजिक्स है वेस्टर्न कल्चर में? आप खुद कोई भी लॉजिक नहीं है वेस्टर्न कल्चर में, वेस्टर्न वैल्यूज़ में कि भाई आप स्त्रियों को इस प्रकार से देखिए, उनको एक एन्जॉयमेंट की ऑब्जेक्ट बना दीजिए, इस प्रकार से म्यूज़िक निकालिए, इस प्रकार से मूवीज़ निकालिए, कोई लॉजिक है इसमें? कोई भी लॉजिक नहीं है। फिर भी क्यों चल रहा है? क्योंकि लोगों को एन्जॉयमेंट ज़्यादा पसंद है, लोग खुशी ज़्यादा चाहते हैं। पर उनको अगर हम खुशी, एन्जॉयमेंट, मीनिंग अपने जीवन में जो गहरे सिद्धांत, वैल्यूज़ और अपने चरित्र से अगर उसको एडवर्टाइज हम कर सकें, वो सबसे पावरफुल एडवर्टाइजमेंट होता है। तो चाहे कितने भी एडवर्टाइजमेंट्स हम अपने फ़ोन और लैपटॉप कहीं पर भी देखें, रोड पर चलते हुए, सबसे पावरफुल एडवर्टाइजमेंट ले देकर वही आता है कि व्यक्ति, हम कितने लोगों को जानते हैं जो सुखी हैं, जो आदर्शवादी हैं, जिनसे हम इंस्पिरेशन लेते हैं। फिर हम खुद ही उनके पास आते हैं कि मैं आपसे इंस्पिरेशन लेता हूँ, आप मुझे बताइए कैसे हमें अपना जीवन जीना चाहिए। उनसे खुद ही जाके प्रश्न करते हैं और खुद फॉलो करते हैं हम। कृष्ण ने अर्जुन को गीता का ज्ञान देना शुरू नहीं किया था, अर्जुन ने खुद ही बोला कि आप शुरू कीजिए, थोड़ा <laughs> बताइए, क्योंकि अर्जुन को दिख रहा था कि समझ में नहीं आ रहा कुछ भी, कृष्ण के पास नॉलेज है, उनके चरित्र से उनको कृष्ण एकदम समभाव है, उनको देखते हुए कि इन, ये बिल्कुल कंट्रोल है, इन पे कुछ फर्क नहीं पड़ रहा, तो आप प्लीज़ मुझे, मुझे भी हेल्प कीजिए ऐसा बनने में। तो जिम्मेदारी हम सबके ऊपर है अपनी संस्कृति को रिवाइव करने के लिए।
तो उनका बोल पूछना है कि बच्चों को हम कौन सी उम्र में भगवत गीता पढ़ाना शुरू करें।
जब वो गर्भ में हो तब से शुरू कर सकते हैं हम तो। स्पेशली या कुछ ग्रंथ भी होते हैं, गर्भ संस्कार तो होते ही होते हैं, कुछ ग्रंथ भी होते हैं कि इस प्रकार से माता को आ, विचार करने चाहिए, ये ये चीज़ें सुननी चाहिए, गीता का अनुशीलन। जैसे हमारे शास्त्रों में तो मॉडर्न साइंस में तो कैसे उसको समझाया जाए, पर एग्जाम्पल आते हैं प्रहलाद का, अभिमन्यु का, कि किस प्रकार से उन्होंने माता के गर्भ से शिक्षा ले ली थी, तो उनका डेफिनेटली प्रभाव पड़ता है। इस चीज़ को साइंस से तो निकाल के एक्सपेरिमेंट से तो नहीं दिखा सकते हम तो आ, लेकिन इसको तभी से शुरू कर देना चाहिए हमें। कोई भी जब बच्चे बोलना भी नहीं सीख पा रहे हैं, उनको हमें पिक्चर्स देनी चाहिए, आ, जो कलर करते हैं किसी भी अवस्था में उन्हें खेलने के लिए हमें टॉयज़ ऐसे देने चाहिए। आ, हमें भीम के टॉयज़ दे दिए, पांडवों के टॉयज़। अब तो खैर ये सब चीज़ें अवेलेबल हो पा रही हैं, तो ये सब फैसिलिटीज़ हैं हमारे पास। जो भी इनपुट वो ले रहे हैं उसमें धार्मिक इनपुट हम जोड़ दें। यूट्यूब चैनल्स भी धार्मिक लेवल के आ रहे हैं, एंटरटेनमेंट चैनल्स बच्चों के लिए भी आ रहे हैं, वयस्कों के लिए भी आ रहे हैं। जो लोग एकेडमिक हैं, जो लोग साइंटिफिक हैं, उनके लिए साइंटिफिक कंटेंट आ रहा है। जो लोग लाइफस्टाइल ओरिएंटेड हैं कि बस हमें जीवन में बताइए हमें सुखी कैसे रहना है, वैसे टूल्स भी आ रहे हैं कि कैसे गीता के माध्यम से सुखी रह सकते हैं। एंटरटेनमेंट तो थी हमारे शास्त्रों में, तभी तो पुराणों में इतनी सारी कथा रहती थी, इतनी रोमांचकारी, इतने डिस्क्रिप्शंस के साथ। तो हर रूप से जिस भी स्थिति में कोई व्यक्ति है, उस स्थिति में हमें उसको धार्मिक कंटेंट देना चाहिए। ये मेरा उत्तर रहेगा।
बहुत बहुत धन्यवाद शिवम् जी। मैं आपसे निवेदन करती हूँ कि आप अपने वेबसाइट के ऊपर कुछ बोलें ऑडियंस को और वो आपके तक पहुंच पाए।
धन्यवाद आपका। आ, गीता क्वेस्ट हमारा यही इनिशिएटिव है कि आप क्वेस्ट करें अपने जीवन की, जो भी आपके जीवन में क्वेस्ट है वो आप गीता के अंदर करें, गीता क्वेस्ट। और इसी के लिए हमने गीता पढ़ाने के लिए, गीता की शिक्षा आगे बढ़ाने के लिए, उसके लिए हमने एक कोर्स डेवलप किया है, गीता कोर्स, जो कि एक डेढ़ महीने में कंप्लीट हो जाता है सब लोगों के लिए, स्त्री पुरुष और सब एज ग्रुप्स के लिए। बच्चों के लिए तो अभी उतना नहीं डेवलप कर पाए, पर उसको उसको आप देख सकते हैं हमारी वेबसाइट पर जाकर गीता क्वेस्ट डॉट इन। <clears throat> और आप हमारे प्लेटफॉर्म्स पर आते हैं तो डेली हम गीता के ऊपर डिस्कशंस करते हैं, डेली सेवन ओ क्लॉक इंस्टाग्राम और यूट्यूब पर। तो आप आकर आप हमसे इंटरेक्ट करके हमारी कम्युनिटी का पार्ट बन सकते हैं, खुद भी गीता को अपने जीवन में अनुशीलन कर सकते हैं, अपने प्रश्न व्यवहारिक रूप से पूछ सकते हैं। और हमारा बस यही लक्ष्य है कि आप सब गीता को अपनाएं अपने जीवन में, आप खुश रहें, आप खुशियाँ बांटें। और सबसे ज़्यादा हमारा जो बल है वो इस पर है कि आप सुखी रहिए, आप इसको अनुशीलन कीजिए और प्लीज़ इस संस्कृति को प्रोटेक्ट करने में मदद कीजिए।
ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस की, ऐसे लोगों की जो प्रयास कर रहे हैं कुछ, वरना हम भी किसी म्यूज़ियम का पार्ट बन जाएंगे कि ठीक है ऐसे ऐसे इनिशिएटिव्स आए थे, इस इस ये इस ईयर में ये इनिशिएटिव था, इस ईयर में ये इनिशिएटिव था और बस कहानी ख़त्म। कुछ आ, इसके ऊपर थीसिस लिख दे कोई व्यक्ति, बस ख़त्म। हिंदुज़्म का स्टेटस करंटली तो ऐसा सही चलता हुआ लग रहा है कि प्रैक्टिसेस तो प्रैक्टिकली नील हो गई हैं। तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हम सबके ऊपर जो एटलीस्ट श्रद्धा रखते हैं कि ये कुछ सही था, कुछ वैज्ञानिक था और व्यवहारिक भी था। तो बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, आप सब इसको रियलाइज़ करने का प्लीज़ प्रयास कीजिए। ये सब बातें बस इसलिए नहीं की जा रही हैं कि एक घंटे का डिस्कशन होना है संगम टॉक्स पर या गीता क्वेस्ट पर। एक अर्जेंसी भी है इस पर कि हमें अपने कल्चर को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ अर्जेंट स्टेप्स की भी ज़रूरत है, कुछ लोगों की भी ज़रूरत है।